Geography Affairs में आपका स्वागत है। India people and economy class twelve का chapter land resources and agriculture को इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमने इस चैप्टर के अंदर Land Resources और Agriculture से रिलेटेड हर छोटी छोटी डिटेल को कवर किया हुआ है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस चैप्टर के अंदर हम लोग समझेंगे कि लैंड यूज़ कैटेगरीज क्या होती है। भाई लैंड बहुत तरीके के होते हैं, उनको हम डिवाइड कैसे करते हैं कंट्री के अंदर, ओके, तो हम उनको समझेंगे। तो सबसे पहले land use record are maintain by land revenue department. Land revenue department वो डिपार्टमेंट है जो लैंड यूज़ रिकॉर्ड को अपने पास मेंटेन करके रखता है। इसके बाद the land use category add up to reporting area which is somewhat different from the geographical area. हो सकता है कि जो जोग्राफिकल एरिया है उससे ये डिफरेंट हो, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ लैंड को आपने इंक्लूड किया हुआ है। ओके, इसके बाद जो सर्वे ऑफ इंडिया है ना, तो वो क्या करता है, मेजर करता है। क्या मेजर करता है? Geographical area of administrative unit in India, ठीक है ना। जोग्राफिकल एरिया जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट का होता है उसको कंट्री के अंदर कौन मेजर करता है और कौन रिस्पॉन्सिबल है मेजर करने के लिए? सर्वे ऑफ इंडिया रिस्पॉन्सिबल है, ओके ना। और मेजर भी सर्वे ऑफ इंडिया करता है, ठीक है ना। बट लैंड यूज रिकॉर्ड को मेंटेन कौन करता है? वो करता है लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट। इन दोनों के बीच का अंतर क्लियर होना चाहिए, ओके। इतना समझ गए कि लैंड यूज़ कैटेगरी क्या होती है। तो लैंड यूज़ कैटेगरी को जो लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड मेंटेन करता है उसको हम देख लेते हैं आगे, वो फॉलोइंग है, ठीक है। तो पहला है हमारा फॉरेस्ट। तो फॉरेस्ट क्या होता है, हमको पता है कि it is important to note that area under actual forest cover is different from the area classify as forest. भैया जिस एरिया को हम क्लासीफाई कर रहे हैं ना ऐसा फॉरेस्ट, हो सकता है कि वो एक्चुअल फॉरेस्ट कवर से थोड़ा अलग हो। फॉर एग्जाम्पल ये फॉरेस्ट कवर है, इसको हमने डिमार्केट कर रखा है ऐसा फॉरेस्ट, पर हो सकता है कि इसके अंदर किसी पर्टिकुलर एरिया में फॉरेस्ट ना हो, Agriculture एक्टिविटी हो रही हो, बट वो डिमार्केट है ऐसा फॉरेस्ट, ठीक है ना, बट इलीगली वहाँ पे Agriculture एक्टिविटी या कुछ और एक्टिविटी हो रही है, ओके। तो कभी कभार क्या होता है कि जो एरिया क्लासीफाई है ऐसा फॉरेस्ट वो डिफरेंट होता है एक्चुअल फॉरेस्ट कवर से, ओके। इसके बाद the latter is the area which government has identify and demarcate for forest growth, ठीक है ना। एरिया वही होता है ना जो गवर्नमेंट आइडेंटिफाई कर देती है फॉरेस्ट का, डिमार्केट कर देती है फॉरेस्ट के लिए, ठीक है ना। But the land revenue record are consistence with the latter definition, thus there may be increase in the category without any increase in the actual forest cover, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट ने तो खाली वहाँ पे डिमार्केट कर दिया कि भैया ये और एरिया जो है वो फॉरेस्ट का है, ठीक है, बट हो सकता है कि जो गवर्नमेंट ने डिमार्केट कर दिया वहाँ पे कुछ और एक्टिविटी भी चल रही है, कहने का मतलब यही है। तो हो सकता है कि जो एक्चुअल फॉरेस्ट कवर है वो जो हमने कैटेगरी बना रखी है ना उससे थोड़ा सा अलग हो, ठीक है। इतना समझ गए फॉरेस्ट के बारे में, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है बैरन एंड वेस्ट लैंड, ठीक है ना। बैरन एंड वेस्ट लैंड क्या होता है भैया? बैरन लैंड वो हो जाता है जो क्या होता है आपके पास, जो आपके पास कल्टीवेशन के लिए यूज़ नहीं होता। किसके लिए? कल्टीवेशन के लिए। इसके अंदर क्या क्या आ जाते हैं आपके? हिली टेरेन आ जाता है, डेजर्ट वगैरह आ जाता है, रेवाइंस वगैरह आ जाता है, ठीक है, जिसको आप कल्टीवेशन के लिए यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। अभी जो आपके पास टेक्नोलॉजी है ना उसका यूज़ करके आप उस एरिया में जो Agriculture है उसको नहीं परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। तो इसलिए वो बैरन और वेस्ट लैंड के अंदर आ जाते हैं जिनका कोई उपयोग नहीं हो पा रहा है, ठीक है।
इसके बाद land put to non agriculture uses. अब भैया नॉन Agriculture यूजेस जैसे रोड वगैरह है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंडस्ट्रीज है, शॉप्स है, जितने भी तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर है आपके पास, रोड, कैनाल एक्सेट्रा, ये सब सेटलमेंट जो है, रूरल हो गया, अर्बन हो गया, ये सब क्या हो जाते हैं, ये सब नॉन Agriculture यूजेस के अंदर आ जाते हैं। मतलब यहाँ पे लैंड में यूज़ तो हो रहा है ना किसी ना किसी चीज़ का, बट Agriculture का नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो यह है non agriculture uses of land, ठीक है ना। इसके बाद जो एक्सपेंशन होता है सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी, हम लोग जानते हैं कि सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी क्या होती है भाई, जो प्राइमरी एक्टिविटी नहीं होती वो सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी होती है, मतलब यहाँ Agriculture नहीं होता, ठीक है ना। तो सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी के इंक्रीज होने की वजह से इस तरीके का जो नॉन Agriculture लैंड है उसमें इंक्रीज देखने को मिलता है, ओके। इसके बाद है area under permanent pastures and grazing land. जो एरिया परमानेंट पेस्चर्स और ग्रेजिंग लैंड के अंदर आता है ना, मतलब जो चरवाहे के लिए काम में आ जाता है, जहाँ पर लोग, जहाँ पर लोग गाय भैंसों को लेके जाते हैं, ठीक है ना, अपने कैटल्स को लेके जाते हैं चरने के लिए, ठीक है ना, वो एरिया भी Agriculture के अंदर नहीं आता। बट ये एरिया जो है ये कॉमन एरिया होता है किसका, पंचायत का या गवर्नमेंट का, ठीक है ना। इसको पंचायत या गवर्नमेंट क्या करती है, ओन करती है, ठीक है ना। ये एरिया क्या है, प्राइवेट एरिया हो सकता है, बहुत छोटा सा पोर्शन इसमें, बट मैक्सिमम क्या है, पंचायत या गवर्नमेंट ही इसको ओन करती है, okay. The land own by village panchayat comes under common property resources. भैया कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज क्या हुआ, जो सबके लिए कॉमन है, ठीक है ना, कोई इसमें बांट नहीं सकता। जैसे रिवर बह रही है यहाँ से, भैया किसी की वो जागीर नहीं है, वो सबकी है, ओके। इसके बाद area under miscellaneous tree crops and groups, ठीक है, not included in net sown area. भैया बहुत सारे एरियाज है जहाँ पर पेड़ वगैरह है, ठीक है, मिसलेनियस है जिसको हमने कैटेगराइज नहीं कर रखा है, ठीक है, वो भी इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है ना। जैसे कि आपके पास ऑर्चार्ड है या फ्रूट ट्रीज है, ठीक है ना। अब मैक्सिमम जो ऑर्चार्ड होते हैं ना, बड़े बड़े बगीचे वगैरह, ठीक है ना, ऑर्चार्ड हो गया या यहाँ पे फ्रूट ट्रीज लगते हैं, ठीक है ना, ये सब क्या होते हैं, प्राइवेटली ओन होते हैं। मतलब कि जैसे मेरे पास बहुत बड़ा खेत है, ठीक है, जहाँ लीची के बहुत सारे पेड़ वगैरह हैं, ठीक है ना, तो ये क्या हो गया, ये आ जाता है area under miscellaneous tree crops and group not included in the net sown area, मतलब वहाँ पर हम कुछ बोते नहीं हैं, ओके। इतना समझ गए, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है कल्चरेबल वेस्टलैंड। तो भैया कल्चरेबल वेस्टलैंड क्या होता है, भैया वो एरिया जहाँ पे आपने पाँच साल से ज़्यादा तक कोई भी Agriculture एक्टिविटीज़ नहीं करी हुई है, तो वो आपका हो जाता है कल्चरेबल वेस्टलैंड। समझ गए इस चीज़ को, ठीक है ना। It can be brought under cultivation after improving it through the reclamation practices, मतलब इसको आप बाद में यूज़ में लेके आ सकते हो, ठीक है ना। बट अभी तक का मतलब जो मौजूदा पाँच साल तक का, ठीक है ना, पाँच साल तक का, पाँच साल से ज़्यादा तक का ये Agriculture के यूज़ पे नहीं आया। भैया पाँच साल नहीं है, पाँच साल से ज़्यादा तक का ये एरिया Agriculture के यूज़ में नहीं आया है, ये याद रखना, पाँच साल नहीं, पाँच साल से ज़्यादा होना चाहिए, ओके। इसके बाद है करंट फैलो लैंड। तो भैया करंट फैलो लैंड क्या होता है, यहाँ पे आप वन या लेस देन वन, ठीक है ना, एक साल या एक साल से कम आपने Agriculture लैंड का यूज़ नहीं किया है Agriculture पर्पज़ के लिए, तो इसको हम बोलते हैं करंट फैलो लैंड। समझ गए इतना।
इसके बाद following is cultural practice adopted for giving the land rest, ठीक है ना। मतलब कई बार जो ज़मीन है ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती है तो उसको थोड़ा बहुत रेस्ट देना पड़ता है बीच में, आप कंटिन्यूसली उसमें Agriculture नहीं करते हो, तो इसीलिए भी ये किया जाता है, ठीक है ना। The land recoup the lost fertility through natural processes. Okay, इतना समझ गए, लैंड जो है वो नेचुरली अपनी जो फर्टिलिटी है उसको वापस ले लेता है। इसके बाद है fallow other than current fallow. तो भैया इसके अंदर वो लैंड एरिया आ जाते हैं जहाँ पर आपने more than a year but less than a five year, ठीक है ना, एक साल से ज़्यादा और पाँच साल से कम आपने Agriculture नहीं परफॉर्म किया हुआ है, ठीक है ना। एक साल से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। एक साल से कम हो जाएगा तो वो करंट फैलो हो जाएगा और पाँच साल से ज़्यादा हो जाएगा तो वो हो जाएगा कल्चरेबल वेस्टलैंड, ठीक है ना। फैलो अदर देन करेंट के लिए आपको क्या कंडीशन लगेगी, आपको लगेगी एक से ज़्यादा और पाँच से कम, ये याद रखना है इसकी कंडीशन को, ठीक है। इसके बाद है नेट सोन एरिया। तो भैया नेट सोन एरिया क्या होता है, वो लैंड एरिया जहाँ पे क्रॉप उग रही है अभी, ठीक है ना, crop are sown and harvested, उस एरिया को हम लोग बोलते हैं नेट सोन एरिया, ठीक है। तो नेट सोन एरिया समझ गए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है land use changes in India, ठीक है ना। किस तरीके से जो ज़मीन का जो यूज़ है उसको चेंज करते जा रहे हो, कभी ज़्यादा हो रहा है, कभी किसी और पर्पज़ के लिए हो रहा है, अब किसी और पर्पज़ के लिए हो रहा है, ये सभी होता है इसके अंदर। तो इसको पढ़ लेते हैं एक बार। तो land use in a region to large extent is influence by nature of economic activity carried out in that region, ठीक है ना। जो लैंड यूज़ होता है किसी पर्टिकुलर जगह पे वो उसकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है उसके द्वारा कैरिड आउट किया जाता है, ठीक है ना। इसके बाद while economic activities changes over time, जो इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज़ होती है वो समय के साथ चेंज हो जाती है, ठीक है। पहले हम कुछ और काम करते थे उस जगह पे, आज कुछ और काम करते हैं, ठीक है, क्योंकि टाइम बदल चुका है, ठीक है ना। अब नई तरीके की इंडस्ट्रीज़ वहाँ पर आ गई है या नई तरीके से लोग काम करने लग गए हैं, ठीक है ना। Like many other natural resources is fixed in terms of area, ठीक है ना। वो जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो चेंज हो जाती है समय के साथ, बट क्या है जो लैंड एरिया है, ठीक है ना, जैसे एक रिसोर्सेज का नाम लिया इनने, वो फिक्स है, ठीक है ना। समझ रहे हैं बात को कि क्या हो रहा है, ठीक है ना। इकोनॉमिक एक्टिविटी समय के साथ चेंज हो रही है, बट जो लैंड एरिया है वो उतना का उतना ही है, ठीक है। तो इसके वजह से क्या होगा, आप खुद समझ के देखिए कि लैंड में प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है, समय के साथ साथ, ठीक है। तो इसको आगे समझेंगे अच्छे से। At this stage one need to appropriate three type of changes that an economy undergo which affect land use, ठीक है ना। इस स्टेज के बाद क्या होता है, हम लोग तीन तरीके के चेंजेस को देखते हैं जो जिससे Economy अंडरगो होती है, ठीक है ना, विच अफेक्ट लैंड यूज। तो उसको समझ लेते हैं। पहला है आपका the size of economic growth, ठीक है। तो साइज ऑफ Economy ग्रो में क्या होता है, ओवर टाइम जैसे कि हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज होती रहती है कंट्री की, ठीक है ना। So changes in income level, income level भी चेंजेस हो जाता है, जो टेक्नोलॉजी है वो भी चेंजेस हो जाते हैं, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो चेंज हो जाते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है, जो प्रेशर है लैंड में वो इंक्रीज हो जाता है विद टाइम, ठीक है ना। And marginal land would come under use, ठीक है ना। मतलब पहले जो लैंड एरिया यूज़ में नहीं आता था, लेकिन आज के समय में पॉपुलेशन इतनी बढ़ चुकी है कि जो लैंड एरिया पहले यूज़ में नहीं आता था आप उसको भी यूज़ में लेके आ रहे हो, और खेत की आखिरी बूंद तक का, ठीक है ना, आखिरी पोर्शन तक का जितना आप यूज़ कर सकते हो उतना यूज़ कर रहे हो, ठीक है ना। ये क्यों हुआ? क्योंकि Economy ग्रो हुई है, आपकी पॉपुलेशन ग्रो हुई है, इस वजह से, ठीक है। Secondly the composition of economy, Would undergo a change over time. जो कंपोजिशन होता है आपकी Economy का वो भी चेंज होता है समय के साथ साथ। In other word secondary and tertiary sector usually grow much faster than primary sector. ठीक है, समय के साथ हम लोग समझ सकते हैं कि भैया जो Agriculture सेक्टर है बहुत पुराना सेक्टर है, अब जो नए सेक्टर आ रहे हैं, नई जॉब आ रही है, वो सेकेंडरी में आ रही है और टर्शरी में आ रही है या क्वाटरनरी में आ रही होगी। ठीक है, तो इन सेक्टर्स में स्कोप बहुत है, तो ये सेक्टर बहुत तेज़ी से ग्रो होते हैं, ठीक है ना, in comparison to the primary activity वाला sector. Okay, so this type of changes is common in developing countries like India. जैसे जो डेवलपिंग कंट्रीज होती है जैसे इंडिया, वहाँ पे क्या है बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाता है, क्योंकि क्या है जो Agriculture लैंड है is being used for building purposes. यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो भैया जो Agriculture लैंड है शहर के पास पे मोस्टली लोग उसको बिल्डिंग पर्पसेस के लिए यूज़ कर लेते हैं, ठीक है ना, ताकि उसकी Economy जो वैल्यू है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाई जा सके या उससे Economy ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्ट्रॉन्ग करी जा सके। ओके, इतना समझ गए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद थर्ड है through the contribution of agriculture activity reduces over time. देखो जो Agriculture एक्टिविटीज़ है वो समय के साथ रिड्यूस तो हो रही है, बट इसके अलावा क्या है जो प्रेशर है लैंड के ऊपर वो कम नहीं होगा, ठीक है ना, वो कम नहीं होगा, ठीक है ना। इसका जो रीज़न है वो देख लेते हैं। जैसे कि पहला रीज़न है इसका, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है यहाँ पे जो पॉपुलेशन है ना जो डिपेंड कर रही है Agriculture में वो डिक्लाइन कर रही है बहुत स्लोली, बहुत slowly compare to the decline in the sector share of GDP. बाकी सेक्टर्स के मुकाबले इस सेक्टर्स में जो डेवलपिंग कंट्रीज है इंडिया जैसी, वहाँ पे जो Agriculture में जो पॉपुलेशन डिपेंड है ना वो बहुत स्लोली स्लोली वहाँ से रिड्यूस होकर बाकी सेक्टर्स की तरफ बढ़ रही है, बट वो अभी भी Agriculture कर रही है मोस्टली पॉपुलेशन, ठीक है ना। और उसके साथ साथ देखो पॉपुलेशन चेंज भी हो रही है ना, तो पॉपुलेशन ग्रो भी हो रही है बहुत ज़्यादा, तो Agriculture लैंड में वैसे ही प्रेशर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इसके अलावा जो number of people that the agriculture sector had to feed is increasing day by day. वही बात है ना भैया, Agriculture का आखिरी बूथ तक का यूज़ क्यों हो रहा है, क्योंकि भैया पॉपुलेशन शिफ्ट हो रही है, लेकिन पॉपुलेशन उसके साथ बढ़ भी तो बहुत तेज़ी से रही है ना, दोनों चीज़ हो जा रही है। पहले 100 करोड़ थे, ठीक है, 100 करोड़ में से 20 करोड़ लोग दूसरे सेक्टर में चले गए, लेकिन अब आगे चल के 120 करोड़ पॉपुलेशन हो गई, ठीक है ना। पॉपुलेशन बढ़ भी तो बहुत तेज़ी से रही है ना कंट्री के अंदर, ठीक है। तो यही कहना चाह रहा है वो कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वहाँ पे पहले तो Agriculture से लोग निकल धीरे धीरे रहे, उसके अलावा वहाँ पर पॉपुलेशन बढ़ भी बहुत तेज़ी से रही है, ठीक है। इसके बाद चेंजेस जो था share in land use category in India, इसको समझ लेते हैं 1950 से 51 के बीच में और 1914 से 15 के बीच में क्या हुआ था करके, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखोगे फॉरेस्ट कवर में, तो यहाँ पर क्या हुआ है, फॉरेस्ट कवर हमारा इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना, 1951 के मुकाबले, ठीक है। हमारी कंट्री के अंदर फॉरेस्ट कवर डिक्रीज नहीं हुआ है, फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है, ओके ना। इसके अलावा area under non agriculture uses, ठीक है, जो Agriculture यूजेस के अंदर नहीं आते थे वो एरिया भी क्या हुआ हमारा इंक्रीज हुआ है। क्यों? क्योंकि भैया इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े हैं ना कंट्री के अंदर, रोड वगैरह पहले बहुत कम थी, अब बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना। इसके अलावा जो बैरन एंड अनकल्टिवेटेड लैंड है, जो लैंड किसी काम में नहीं आ रहा है वो लैंड कम हो गया भैया, क्योंकि हम उसको काम में लाने लग गए हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, permanent pastures and grazing land, ये थोड़ा सा बड़ा हुआ है पहले के मुकाबले, ठीक है ना। जो परमानेंट पेस्चर्स और ग्रेजिंग लैंड है वो थोड़ा सा बड़ा हुआ है, ठीक है।
इसके अलावा क्या है, area under miscellaneous tree crops and groups, ठीक है, जो miscellaneous tree crops and group के अंदर एरिया आता था, ठीक है, वो छोटा हुआ है, वो कम हुआ है एरिया हमारी कंट्री के अंदर, ठीक है। इसके अलावा जो कल्चरेबल वेस्ट लैंड थे, तो कल्चरेबल वेस्ट लैंड भी क्या हुए हैं, कम हुए हैं। क्यों? क्योंकि हम उसको Agriculture यूज़ पर लाने लग गए। इसके अलावा जो fallow and other than current fallow land थे, ये भी क्या हुआ है, डिक्रीज हुए हैं, क्योंकि हम लैंड एरिया को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ में लेके आ रहे हैं, फर्टिलाइजर्स वगैरह या इरीगेशन फैसिलिटीज़ पहले से बहुत अच्छी हो गई ना, इस वजह से, ठीक है। इसके बाद है करंट फैलो लैंड, तो करंट फैलो लैंड क्या हुआ है, ये थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना। इसके अलावा जो आपका नेट सोन एरिया है, नेट सोन एरिया क्या है, जो हम बोते हैं किसी एरिया में, तो वो क्या हुआ है, वो एरिया आपका इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना। तो इससे हम समझ सकते हैं, ठीक है ना, तो इससे हम समझ सकते हैं कि क्या क्या चीज़ इंक्रीज हुई है, क्या क्या चीज़ डिक्रीज हुई है, ठीक है। तो इसको एक बार ध्यान से देख लेना, इससे हो सकता है कि एक दो क्वेश्चन पूछ ले कि कौन सा एरिया आपका इंक्रीज हुआ है, कौन सा डिक्रीज हुआ है। इतना समझ गए तो इसको अच्छे से देखते हैं आगे, जो ये changes in share of land use है, ओके। तो सबसे पहले जो इसके अंदर फोर कैटेगरीज है ना, हैव अंडरगो इंक्रीजिंग, जो इंक्रीज हुई है, ठीक है ना, while four have registered decline, और चार डिक्रीज भी हुई है यहाँ पे, डिक्लाइन भी करी है उनने अपना शेयर, ठीक है। तो जो शेयर है एरिया ऑफ अंडर फॉरेस्ट, ठीक है ना, जो फॉरेस्ट के अंदर आता है, ठीक है। इसके अलावा एरिया अंडर Agriculture यूजेस, जो Agriculture यूजेस के अंदर आता है, जो, ठीक है, या जो करंट फैलो लैंड है, ठीक है, या फिर इसके अलावा जो लैंड, या फिर इसके अलावा जो नेट सोन एरिया है आपके पास, ये क्या हुआ है आपके इंक्रीज़ हुए हैं, ठीक है ना। तो इनको देख लेते हैं यहाँ पे कि क्या रीज़न थे इनके अंदर, जो ऑब्जर्वेशन है हमारी उसको समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले the rate of increase is highest in the case of non agriculture uses, ठीक है ना। जो नॉन Agriculture यूजेस हैं, जैसे पहले रोड वगैरह भैया बहुत कम थी, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम था, Economy हमारी बहुत डाउन थी, अब Economy अच्छी है, ठीक है ना। दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला देश भारत ही है आगे, ठीक है। पैसा अच्छा है तो हमारे वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा बन रहा है, ठीक है। This is due to the changing structure of Indian economy, हमारी इंडियन Economy चेंज हुई है, which is increasing depending on the contribution of industry and service sector. हमारी जो हमारी जो Economy इंक्रीज़ हुई है ना, वो इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर की वजह से हुई है। तो अब इनका एक्सपेंशन भी तो होगा ना भैया, जब ये हमारी Economy को इम्प्रूव कर रहे हैं, जीडीपी बढ़ा रहे हैं कंट्री की, तो इनका एक्सपेंशन होगा। तो जो एक्सपेंशन हो रहा है कि इनका इंफ्रास्ट्रक्चर का, ठीक है, उसी के वजह से क्या हुआ है, जो एरिया हमारा नॉन Agriculture यूजेस के अंदर आया है वो क्या हुआ है, बढ़ा है, ठीक है। इसके अलावा the increase in share under forest, ठीक है ना, जो फॉरेस्ट के अंदर एरिया आता है वो भी क्या हुआ है हमारा इंक्रीज हुआ है, ठीक है, in demarcated area under forest rather than actual forest increase in forest cover of country. अब वही बात करें ना, हो सकता है कि एक्चुअल फॉरेस्ट कवर हमारा इंक्रीज ना हुआ हो बहुत ज़्यादा, लेकिन कागज़ में तो हुआ है ना कि गवर्नमेंट ने बोल दिया ये एरिया फॉरेस्ट के अंदर है, हो सकता है यहाँ पर कुछ इलीगल सेटलमेंट हो, ठीक है ना, ये हो सकता है, बट एरिया तो हमारा जो डिमार्केट किया हुआ है कंट्री की गवर्नमेंट ने कागज़ के अंदर, वो तो इंक्रीज़ हुआ है ना, तो इसका मतलब क्या है कि वो इंक्रीज़ हुआ है, और ऐसा नहीं है कि डिक्रीज ही हुआ है, इंक्रीज हुआ है हमारा फॉरेस्ट कवर, लेकिन एक्चुअल फॉरेस्ट कवर के मुकाबले हो सकता है कि उतना ना हो, ठीक है, ये कहना चाह रहा है वो।
ठीक है। थर्ड पॉइंट है the increase in current fallow can not be explain through information pertaining to only two point, ठीक है। जो हमारा करंट फैलो लैंड है इसको हम खाली दो पॉइंट की इन्फॉर्मेशन से नहीं समझ सकते। 1951 से लेके 2015 तक का एरिया बड़ा है, खाली हम इसको इससे नहीं समझ सकते। किसको? ये हमारा जो करंट फैलो लैंड है ना उसको, ठीक है। यहाँ पर क्या है तो trend of current fallow fluctuate a great deal over a year depending on the variable rainfall and cropping cycle. भैया जो करंट फैलो है वो डिपेंड करता है हमारा किसमें, क्रॉपिंग साइकिल में भी डिपेंड करता है, ठीक है ना, रेनफॉल में भी डिपेंड करता है, ठीक है। ये चीज़ समझ गए आप। क्या है कि ये बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, ठीक है ना, ये खाली एक पर्टिकुलर चीज़ में डिपेंड नहीं करता है, ठीक है, इतना समझ गए। इसके बाद है the increase in net sown area in recent phenomena due to use of culturable waste land, ठीक है। जो कल्चरेबल वेस्ट लैंड है हम उनको भी यूज़ में लाने लग गए हैं for agriculture purpose, before which it was registering a slow decreases. इससे पहले उसमें डिक्रीज देखने को मिल रहा था, लेकिन आज के समय में नेट सोन एरिया भाई हमने बहुत सारी चीज़ें नई नई लेके आए हैं, ठीक है ना। हमने जो हमारा इरिगेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव किया है, कैनाल वगैरह इम्प्रूव किए हैं, तो जिस लैंड एरिया में पहले Agriculture नहीं होता था वहाँ अब भी Agriculture होने लग गया है, ठीक है। तो इतना समझ गए, जो चार एरियाज हमारे इंक्रीज कर रहे हैं उसको समझ गए, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है the four categories that have registered decline. चार कैटेगरीज में डिक्लाइन में तो देखने को मिला है ना भैया। कहाँ का डिक्लाइन देखने को मिला है? जो हमारा बंजर जमीन थी, बैरन एंड वेस्ट लैंड था, वहाँ डिक्लाइन देखने को मिला है। कल्चरेबल वेस्ट लैंड में डिक्लाइन देखने को मिला है हमको, ठीक है। एरिया अंडर पेस्चर्स में भी डिक्लाइन देखने को मिला है। इसके अलावा जो tree crops and fallow land है यहाँ पर भी हमको डिक्लाइन देखने को मिला है, ठीक है। इसको समझ लेते हैं ऐसा क्यों हुआ। तो ऐसा प्रेशर ऑन लैंड इंक्रीज, ठीक है, जो लैंड के अंदर प्रेशर इंक्रीज हुआ बहुत ज़्यादा, तो उसकी वजह से क्या हुआ कि जो Agriculture है और जो नॉन Agriculture सेक्टर है ना भैया, वहाँ पे डिमांड बढ़ने लगी। भैया Agriculture के लिए भी ज़मीन बहुत चाहिए और नॉन Agriculture सेक्टर के लिए भी ज़मीन बहुत चाहिए। तो इसीलिए क्या हुआ, जो वेस्ट लैंड और जो कल्चरल वेस्ट लैंड है इसमें क्या हुआ, डिक्लाइन देखने को मिला। भैया जो ज़मीन पहले यूज़ में नहीं आ रही थी उसको भी हम यूज़ में लेके आने लग गए ना, क्योंकि बाकी जगह डिमांड बढ़ रही है, इसलिए ये एरिया कम हो गया, ठीक है ना। वेस्ट लैंड बंजर ज़मीन कम हो गई, क्यों? क्योंकि हम उसको यूज़ में लाने लग गए किसी काम के, ठीक है। इसके अलावा जो decline in land under pasture and grazing land, जो लैंड एरिया हमारा पेस्चर्स में आता था और जो ग्रेजिंग लैंड में आता था, ठीक है, यहाँ पर भी क्या हुआ, प्रेशर हमारा इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना, from agriculture land. Illegal encroachment होने लगा, लोगों ने कब्जा करने लगे उसके अंदर, ठीक है ना, ताकि वो अपना एक्सपेंशन कर सके कल्टीवेशन का, ठीक है ना, पेस्चर्स वगैरह के लिए, अपने कॉमन पर्पस के लिए, ठीक है ना। ये इसका रीजन है, ठीक है, कि लोगों ने इंक्रोचमेंट, भाई खाली लैंड एरिया देखा तो कब्जा कर लिया ना, और लोगों ने कि गेजिंग हो रही है यहाँ पे, तो उनको रहने के लिए जगह चाहिए थी, पॉपुलेशन बढ़ रही है बहुत ज़्यादा, ठीक है। पहले लैंड एरिया बहुत था, ठीक है, तो लोग ऐसा कब्जा वब्जा नहीं करते थे, उनके पास पहले ही बहुत ज़मीन थी, लेकिन धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़ने लगी तो लोगों ने इंक्रोचमेंट करना शुरू कर दिया। तो ये रीज़न है इन चार के डिक्रीज़ होने के। समझ गए इस चीज़ को, एक बार अच्छे से देख लेना, ईजी टू अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट है, बस बेसिक सा कॉन्सेप्ट समझना है, हर चीज़ समझ में आ जाएगी। ओके, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज। तो भैया कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज क्या हो जाते हैं, जैसे आपका जो लैंड है, ठीक है। According to its ownership can broadly be classify under two broad head. भैया लैंड एरिया को समझते हैं सबसे पहले। लैंड एरिया को हम दो प्र-, अ, पा-, अ, पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है प्राइवेट, ठीक है, जो किसी इंडिविजुअल पर, पर्सन के पास। दूसरा है कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज, जो भैया सबका है, जैसे पानी सबका है, ठीक है ना, जो एक कॉमन प्रॉपर्टी आती है जंगल की, ठीक है ना, किसी कम्युनिटी के पास जो ज़मीन होती है, रोड वगैरह, ये कॉमन प्रॉपर्टी होती है आपकी, ठीक है ना, किसी पर्टिकुलर पर्सन की नहीं है, ये सबकी है। गाँव में एक कुंड है, वो किसी पर्टिकुलर पर्सन का नहीं है, वो कुंड पूरे गाँव का है, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। आगे देखते हैं इसको। जो सी पी आर है आपका कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज है, ठीक है, ये प्रोवाइड करता है fodder for livestock, fuel for household along with other minor forest product like fruit, nuts, fibre, medical plant, ये प्रोवाइड करता है, सबको करता है, ठीक है, किसी पर्टिकुलर पर्सन को नहीं करता, ठीक है। इन रूरल एरियाज, जो गांव के एरियाज होते हैं, वहाँ पे ऐसे जो लैंड होते हैं पर्टिकुलरली, ये आपके काम में आ जाते हैं उन लोगों के जिन लोग, जो लोग क्या है लैंडलेस है, जिनके पास अपनी ज़मीन नहीं है या मार्जिनल फार्मर्स हैं, छोटे फार्मर्स हैं, या जो वीकर सेक्शन है सोसाइटी के, उनके काम में आ जाते हैं, ठीक है। Many of them depend on income from livestock due to the fact that they have limited access to land. भैया उनके पास जो एक्सेस होता है ना लैंड का, वो बहुत कम होता है, ठीक है। तो इसी वजह से क्या है कि ये लैंड एरिया उनके काम में आ जाता है कि इनके गरीब लोगों के, मार्जिनल फार्मर्स के, जिनके पास ज़मीन नहीं होती उन लोगों के। समझ गए इस चीज़ को। इसके बाद जो सी पी आर है आपका, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज है, also are important for women, ठीक है, as most of the fodder, जो फोडर वगैरह होता है, ठीक है, चारा वगैरह होता है, जो फ्यूल कलेक्शन करते हैं, लकड़ी वगैरह, ठीक है ना, ये उनके द्वारा किया जाता है। तो ये एरिया उनके लिए भी काम में आता है। इसके अलावा जो सी पी आर है आपका, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज है, can be defined as community natural resources, जो पूरी कम्युनिटी का नेचुरल रिसोर्सेज है, where every member has right to access and uses with specific obligation without anybody have property right over them. भैया हर कोई यूज़ कर सकता है अपने हिसाब से, जितनी ज़रूरत है उतना, बट किसी का भी वो मालिकाना हक नहीं है, ठीक है। इसके अलावा कम्युनिटी फॉरेस्ट जो है, पेस्टल लैंड जो है, विलेज वाटर बॉडीज़ है जो, ठीक है, या अदर पब्लिक स्पेसेस है, where a group larger than a household और family unit exercise right to use and carry responsibility of management are example of C P R, ठीक है ना। तो सी पी आर को क्या है ना, जैसे कम्युनिटी फॉरेस्ट हो गया, पेस्चर लैंड हो गया, विलेज की वाटर बॉडीज है, इसको कुछ लोग आपस में मिलकर क्या करते हैं, देखभाल करते हैं। जैसे किसी फैमिली को जिम्मेदारी दे दी कि भैया आप इसकी देखभाल करना है, इस लैंड एरिया की, देखते रहना मतलब टाइम टू टाइम कि कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, कोई कब्जा तो नहीं कर रहा है, और कहीं पर आपको कोई गड़बड़ लगी कि तो सबको बताना गाँव वालों को, ठीक है। तो यही कहना चाह रहा है वो। तो कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज एग्जाम में आएगा तो hope you understand about this, और इसको आप कर लेंगे अच्छे से और समझ में भी आ गया होगा। ईजी है ना, बस एक ही बार पढ़ना होता है चीज़ें, ओके, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है agriculture land use in India. भैया जो Agriculture लैंड यूज़ इंडिया के अंदर है ना, भैया लैंड एरिया समझ गए हम, अब Agriculture लैंड यूज़ को समझेंगे ना इंडिया के अंदर जो होता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है ना, जो Agriculture जो है वो प्योरली लैंड बेस्ड एक्टिविटी है, जैसे कि सन, आ, आपकी सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी है उनसे कंप्लीटली अपोजिट, ठीक है ना। In other word contribution of land in agriculture output is more. जो कंट्रीब्यूशन होता है लैंड का Agriculture आउटपुट में वो बहुत ज़्यादा होता है compare to the contribution in the other services या other sectors, okay. Thus lack of access of land, ठीक है, ज़मीन की कमी जो हो जाती है कभी कभार डायरेक्टली रिलेट होती है पॉवर्टी से, ठीक है।
गाँव में अगर ज़मीन की कमी है या ज़मीन उपजाऊ नहीं है तो वो गाँव पुअर होगा, ठीक है, डायरेक्टली डिपेंड है ये इस चीज़ पे, ठीक है। इसके अलावा quality of land has directly bearing on productivity of agriculture, ठीक है, जो क्वालिटी होती है लैंड की वो डायरेक्टली रिलेट करती है किसके साथ, जो प्रोडक्टिविटी होती है Agriculture के साथ, ठीक है ना, which is not true for the other activities, जो बाकी सेक्टर के साथ ट्रू नहीं है। भैया आपने फैक्ट्री कहीं भी लगा लो, बंजर ज़मीन में या उपजाऊ ज़मीन में, ठीक है ना, फैक्ट्री का काम सेम रहेगा, लेकिन Agriculture के साथ ऐसा नहीं है ना। जो Agriculture ज़्यादा अच्छा है, फर्टाइल है, वहाँ पे ज़मीन की वैल्यू भी ज़्यादा है, वहाँ पे Agriculture प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा होती है। जो ज़मीन ज़्यादा उपजाऊ नहीं है वहाँ पे Agriculture प्रोडक्टिविटी भी कम होती है। Okay, in rural area aside from its value as productive factor, land ownership has social values and services as a security for credit, natural hazard और life contingency and also add to the social status. भैया गाँव की बात करें तो जो ज़मीन होती है ना वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खाली प्रोडक्टिव फैक्टर के लिए नहीं, लेकिन जो लैंड ओनरशिप होती है ना आपके पास, वो आपकी सोशल वैल्यू भी दिखाती है, ये कितने ताकतवर हैं आप, ठीक है, कितना पैसा है आपके पास, स्टेटस क्या है आपका, ठीक है। उसके अलावा आपके लिए क्रेडिट का काम भी करती है नेचुरल हजार्ड के टाइम पे या लाइफ कंटीजेंसीज के लिए, ठीक है ना। इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है Agriculture लैंड यूज कैटेगरी। तो भैया इस कैटेगरी के अंदर हमें दो चीज़ें दी गई है, पहला है ऐसा परसेंटेज ऑफ रिपोर्टिंग एरिया, दूसरा है ऐसा percentage of total cultivable land area, ठीक है। तो इसके अंदर से क्वेश्चन कैसे पूछता है ना, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि कल्टीवेबल वेस्ट लैंड जो है वो 1950 से लेके जो 51 तक का टाइम था या 2014 से 15 के बीच में, इन दोनों के बीच में जो आपका कल्टीवेबल वेस्ट लैंड है वो इंक्रीज हुआ है डिक्रीज हुआ है। भैया परसेंटेज देख लो, दोनों केसेस में क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। या fallow and other current fallow land, वो क्या हुआ है, वो भी आपका डिक्रीज हुआ है दोनों केसेस में। या current fallow land, current fallow land क्या हुआ है, ये आपका इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना, दोनों केसेस में। और नेट सोन एरिया ये क्या हुआ है आपका, ये भी इंक्रीज हुआ है दोनों केसेस में। तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछेंगे कि क्या इंक्रीज हुआ है, क्या डिक्रीज हुआ है, इतना याद रख लेना काफ़ी है। इसके अलावा जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी होती है परसेंटेज में, उसको हम कैसे निकालते हैं, उसको हम निकालते हैं G C A upon N S A into hundred. भैया जी सी ए क्या है, ग्रॉस कल्टीवेबल एरिया, ठीक है, और एन एस ए क्या है आपका, ये है नेट सोन एरिया, ठीक है ना, नेट सोन एरिया है नीचे वाला और ऊपर वाला क्या है, ग्रॉस कल्टीवेबल एरिया, ठीक है, इंटू हंड्रेड। तो ये क्या होता है, इन दोनों का आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका क्रॉपिंग इंटेंसिटी निकल जाएगी, ठीक है, इतना समझ गए। तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखो भैया क्रॉपिंग जो होती है सीजन के हिसाब से होती है, तो उन सीजन्स को समझ लेते हैं, ठीक है, क्रॉपिंग सीजन्स इन इंडिया कैसे होते हैं, क्या होते हैं, उनको समझ लेते हैं, ठीक है। So there are three distinct crop seasons in north and interior part of country, namely kharif, rabi and zaid. याद रखना है इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया। कितने क्रॉपिंग सीजन होते हैं, तीन होते हैं, खारिफ, राबी और जैद होते हैं, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा ये कहाँ के सीजन है भैया, नॉर्थ के और इंटीरियर पार्ट ऑफ कंट्री के। भैया नॉर्थ और इंटीरियर पार्ट ऑफ कंट्री के क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि साउथ जो इंडिया है आपका, वहाँ पर टेम्परेचर जो है एकदम कांस्टेंट रहता है, क्योंकि वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वाली लाइन नहीं है जो है, इसके नीचे आते हैं, तो यहाँ पे साल भर टेम्परेचर जो है बराबर ही रहता है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे कई बार जो कुछ पर्टिकुलर क्रॉप्स है वो साल में हर समय उगाई जाती है।
ओके, इसके अलावा the kharif season largely coincide with south west monsoon, ठीक है। कोई पूछेगा भैया खरीफ सीजन कब आता है? जब मानसून आता है तब आता है, ठीक है। ये मानसून के साथ ही हम खरीफ में फसलों को उगाना शुरू करते हैं, under which cultivation of tropical crop, tropical crop उगाई जाती है भैया, ठीक है। ट्रॉपिकल क्रॉप जैसे कि राइस हो गया, कॉटन हो गया, जूट हो गया, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, तुर हो गया। भैया देखो ये साउथ वेस्ट मानसून का टाइम है, इस समय गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है, बारिश भी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये जो क्रॉप है ये वही है जिनको गर्मी भी बहुत ज़्यादा चाहिए और बारिश भी बहुत ज़्यादा चाहिए, यानी कि पानी बहुत ज़्यादा चाहिए। ओके, इसके अलावा रबी सीज़न है। रबी सीज़न जो है वो आपका बिगेन होता है कब? जब आपका विंटर शुरू होता है तब, ठीक है, अक्टूबर नवंबर के टाइम पे, ठीक है। और ख़त्म कब होता है, काटते कब है भैया इसको? इसको हम काटते हैं कब? End of March and April के टाइम पे। तो मतलब यहाँ पे वो फसलें उगाई जाती है जिसको टेम्परेचर कम चाहिए, ठीक है ना, और पानी भी कम लगता होगा, जैसे कि वीट, ग्राम और मस्टर्ड। याद रखना वीट, ग्राम, मस्टर्ड कौन सी क्रॉप है भैया? रबी क्रॉप है, ठीक है। इसके बाद आपका जैद है भैया। जैद क्या है? जैद आपका तब उगाई जाती है, ये बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है, ये उगाई जाती है कब? रबी क्रॉप के बाद, ठीक है, जब आप रबी क्रॉप को हार्वेस्ट कर लेते हैं उसके बाद, ठीक है। इसके बाद कल्टीवेशन ऑफ वाटर मेलन, जैसे वाटर मेलन, कुकुम्बर, याद होगा ना गर्मियों के टाइम पे ये क्रॉप पक के आ जाती है मार्केट में, ठीक है ना, छोटे समय के लिए आती है, एक दो महीने के लिए, लेकिन आती है क्रॉप्स है। वाटरमेलन, क्यूकुम्बर, वेजिटेबल्स, फोडर, ठीक है ना, ये इस समय बहुत हो जाती हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये क्या है, ये आपकी जैद क्रॉप्स है, ठीक है। ये कब उगाई जाती है आपकी? ये आपकी रबी और खरीफ के बीच में, ओके। इसके बाद this type of distinction in cropping season does not exist in south part of country. भैया हमारी जो साउथ इंडिया है वहाँ पर ऐसा डिस्टिंक्शन नहीं देखने को मिलता है, ठीक है ना। Here the temperature is high enough to grow tropical crop during period of the year, ठीक है। चाहे आप किसी भी पीरियड में हो साल भर में, वहाँ पर आपका हाई टेम्परेचर मिलेगा, इसलिए आप एक जैसी ट्रॉपिकल क्रॉप को यहाँ पे ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। Therefore in this region some crop can grow thrice, इसीलिए इस सीजन में कुछ क्रॉप्स तीनों बार उगती है साल में, ठीक है, या हर समय उगती है। In agriculture year provided there is a sufficient soil moisture, वहाँ पे सॉइल मॉइस्चर भी सफिशिएंट होता है, गर्मी भी सफिशिएंट होती है, ठीक है। होप कि आपको कुछ जानकारी मिली होगी क्रॉपिंग सीजन के बारे में यहाँ से, ठीक है। इतना समझ गए आप लोग, तो आगे बढ़ते हैं। के बाद जो हमने पीछे डिस्कस किया था ये वही है, यहाँ पर जस्ट लिखा हुआ है, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में कि जो खरीफ सीजन है जो जून से सितंबर के बीच में होता है, तब नॉर्थ इंडिया में क्या उगाया जाता है भैया? राइस, कॉटन, बाजरा, मेज, ज्वार, तुर, ठीक है। साउथ इंडिया में क्या उगाया जाता है आपका? राइस, मेज, रागी, ज्वार, ग्राउंडनट, ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है ना। बस ग्राउंड नट का और ये तुर का आपका थोड़ा सा अंतर आ जा रहा है और मेज का आ जा रहा है, ठीक है ना। ईजी है, एक बार इसको पढ़ लेना अच्छे से, याद हो जाएगा। इसके बाद रबी सीजन जो वो जाड़ों में उगाते हैं, ठीक है। जाड़ों में नॉर्थ इंडिया में वीट उगता है, साउथ इंडिया में राइस उगता है, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में जो ग्राम, रेप सीड, ठीक है ना, मस्टर्ड, बार्ले, और साउथ इंडिया में मेज, रागी, ग्राउंड नट, ज्वार वगैरह उगता है, ठीक है ना। इसके बाद जैद है, ठीक है, अप्रैल और जून के टाइम पे हमारे वहाँ वेजिटेबल्स, फ्रूट, फोडर बहुत होता है, ठीक है। वहीं साउथ इंडिया में क्या हो जाता है इस समय, राइस, वेजिटेबल, फोडर्स वगैरह बहुत होते हैं, ठीक है। कहाँ? साउथ इंडिया में।
ठीक है। तो इससे हमें एक चीज़ समझ में आ गई कि साउथ इंडिया में जो राइस है ना स्पेशली ये तो साल भर होती है, ठीक है ना। चावल वहाँ पे साल भर होता है, क्यों? क्योंकि चावल को चाहिए बहुत ज़्यादा गर्मी और बहुत ज़्यादा पानी, वहाँ वो साल भर मिलेगा। लेकिन हमारे वहाँ खाली चावल कब उगता है? गर्मियों के टाइम पे, जब पानी भी बहुत होता है और गर्मी भी बहुत होती है, ठीक है। तो इतना समझ गए क्रॉपिंग सीजन इन इंडिया के बारे में, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इसको एक बार देख लेना अच्छे से, ओके। इसके बाद है टाइप ऑफ फार्मिंग। भैया टाइप ऑफ फार्मिंग समझ लेते हैं। तो भैया on the basis of main source of moisture for crop the farming can be classify as irrigated. भैया इरीगेटेड का मतलब होता है कैनाल वगैरह आपने लगा दिए, ट्यूबवेल्स वगैरह लगा दिए, ये हो गया इरीगेटेड कि आप खुद से पानी प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके बाद है रेन फेड। रेन फेड को हम लोग बना बरानी भी बोलते हैं। भैया बरानी नाम याद रखना आप लोग अच्छे से, इंपॉर्टेंट नाम है यहाँ पे, ठीक है। रेन फेड का मतलब हो जाता है कि पानी पर निर्भर कर जाती है, बारिश पर निर्भर कर जाती है, ठीक है ना, बारिश पर डिपेंड करती है, ठीक है। इसके बाद there is a difference in nature of irrigated farming, ठीक है, as well as based on the objective of irrigation that is protective और प्रोडक्टिव। भैया जो नेचर होता है आपका इरीगेटेड फार्मिंग का, ठीक है ना, जहाँ आप इरीगेशन करते हैं वो आपकी दो तरीके का होता है, पहला होता है प्रोटेक्टिव, दूसरा होता है प्रोडक्टिव, ठीक है। इसको समझ लेते हैं। जो प्रोटेक्टिव फार्मिंग होगी तो यहाँ पर क्या करते हो आप, जो एडवर्स इफेक्ट हो जाता है सॉइल पे, मॉइस्चर डेफिशिएंसी वगैरह, ठीक है ना, उससे ओवरकम करने के लिए आप यहाँ पे क्या करते हो, यहाँ पे आप सप्लाई करते हो किसका, वाटर का, ठीक है ना, अबव द रेनफॉल, ठीक है, रेनफॉल तो थोड़ा ज़्यादा, ठीक है। ये क्या हो गया आपका प्रोटेक्टिव हो गया। अब प्रोडक्टिव क्या हो जाएगा भैया, प्रोडक्टिव हो जाएगा, productive irrigation is mean to provide sufficient soil moisture in cropping season to achieve high productivity. भैया यहाँ पर आप सॉइल मॉइस्चर इसलिए प्रोवाइड कर रहे हो क्योंकि आपको हाई प्रोडक्टिविटी मिले, प्रोटेक्टिव नहीं है ये, ठीक है, ये प्रोडक्टिव है, ठीक है, यहाँ आपको हाई प्रोडक्टिविटी चाहिए। In such irrigation, the water input per unit area of cultivated land is higher than protective irrigation. भैया प्रोडक्टिव में जो वाटर होता है वो ज़्यादा दिया जाता है पर यूनिट एरिया में in comparison to the protective. याद रखना इन दोनों का बीच का डिफरेंस एक नंबर के लिए या दो नंबर के लिए बहुत अच्छा है, और ऐसा डेटा भी आपको मिल जाएगा, ईजी टू अंडरस्टैंड है, बस एक बार अच्छे से पढ़ना है, ओके। इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है rain fed farming is further classify on the basis of adequacy of soil moisture during cropping season. भैया रेन फेड को भी हम क्लासीफाई करते हैं, जैसे हमने इरीगेटेड को कर दिया वैसे रेन फेड को भी क्लासीफाई करते हैं, बट किसके बेसिस में भैया, एडिक्वेसी ऑफ सॉइल मॉइस्चर, ठीक है ना, जो उनको मिलता है सॉइल मॉइस्चर। और दो कैटेगरी क्या है, पहला है ड्राई लैंड, दूसरा है वेट लैंड। इनको समझ लेते हैं। ड्राई लैंड जैसे कि नाम से बता रहा है कि यहाँ पे जो रेनफॉल है वो लेस देन 75 सेंटीमीटर है भैया, 75 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल होगी सालाना, ठीक है। And these region grow hardly drought resistance crop such as ragi, bajra, moong, gram, tur. ऐसी क्रॉप उगाई जाती है, क्यों? क्योंकि ये क्रॉप्स ऐसी है जिनमें पानी कम चाहिए, ठीक है। नाम याद रखना रेन फेड क्रॉप का। रेन फेड क्रॉप में ड्राई लैंड फार्मिंग कौन कौन सी क्रॉप में होती है, रागी, बाजरा, मूंग, ग्राम, तुर में, ठीक है। इसके अलावा जो वेट लैंड है जहाँ पानी है अच्छा खासा, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे आपकी अलग तरीके की क्रॉप उगती है, जैसे राइस हो गया, जूट हो गया, शुगर केन, ठीक है, जिनको पानी बहुत चाहिए और इनके पास पानी है भी, ठीक है ना। ये सब क्या हो जाती है यहाँ पे प्रैक्टिस में लाती है। इसके अलावा इसके अलावा पानी बहुत है ना, तो यहाँ पे एक्वाकल्चर भी बहुत हो जाता है, या फ्रेश वाटर बॉडीज़ में जो आपका एक्वाकल्चर है ना वो बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, ठीक है। पानी बहुत है तो भैया मछली वगैरह भी उगा लो, एक्स्ट्रा कमाई हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो होप कि you understand what is different between irrigated और रेन फेड फार्मिंग, ठीक है। इसके अलावा इनके अंदर जो टाइप थे उसको भी समझ गए होंगे, ईजी है ना, खाली एक बार पढ़ना है, याद हो जाएगा आपका, ठीक है ना। बस इतना याद रखना कि जो वेटलैंड फार्मिंग होता है, कई बार इनके पास पानी इतना ज़्यादा हो जाता है कि इनको फ्लड भी फेस करना पड़ जाता है, ठीक है, जो इनके लिए हज़ार्ड का काम भी कर देता है, ठीक है। ड्राई लैंड में भी ये हज़ार्ड हो सकता है, पता नहीं सूखा बहुत ज़्यादा पड़ जाए, ड्रॉट कंडीशन हो जाए, और दूसरी तरफ आपका क्या हो सकता है, फ्लड की कंडीशन आ सकती है कहाँ, वेटलैंड में, ठीक है। इतना समझ गए आप लोग, तो आगे बढ़ते हैं। तो भैया Agriculture के बारे में आपने काफ़ी कुछ जान लिया है कि सीज़न वगैरह कितने होते हैं, ठीक है। तो आप देख लेते हैं फूड ग्रेन्स वगैरह, ठीक है, जो on the basis of structure of grain the food grain are classify as cereal और पल्सेस, दाल वगैरह और सीरियल क्रॉप, अनाज वगैरह होती है दो तरीके की, ठीक है। सबसे पहले हम लोग अनाज देख लेते हैं, सीरियल क्रॉप। तो भैया जो सीरियल क्रॉप है ना, हमारी कंट्री का जो चौवन परसेंट एरिया है, ठीक है, जैसे सपोज करो सौ में से चौवन परसेंट एरिया जो है उसमें हम खाली सीरियल क्रॉप्स ही उगा रहे हैं, ठीक है। उसमें से भी जो हमारी कंट्री है ना, हमारी कंट्री इलेवन परसेंट वर्ल्ड का, हाँ हमारी कंट्री का नहीं, वर्ल्ड का इलेवन परसेंट जो सीरियल क्रॉप्स है ना वो हमारी कंट्री में ही उगती है, इसलिए हमारी कंट्री थर्ड नंबर पे है। किसके बाद? चाइना और यूएसए के बाद, ठीक है। चाइना और यूएसए पहली नंबर, पहली और दूसरी नंबर पे है, इंडिया आती है तीसरे नंबर पे। याद रखना इसको, इलेवन परसेंट ऑफ वर्ल्ड है ये, ठीक है ना, वर्ल्ड दुनिया का, ठीक है। इसके बाद India produces variety of cereals, हमारे वहाँ वैरायटीज़ ऑफ सीरियल्स होते हैं, जैसे फाइन ग्रेन, फाइन ग्रेन में आपका राइस और वीट आ जाता है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे आगे चल के। या फिर कोर्स ग्रेन जैसे ज्वार, बाजरा, मेज, रागी, ये सब हो जाता है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसको पढ़ लेते हैं आगे चल के कि फाइन ग्रेन्स और कोर्स ग्रेन क्या होता है, ठीक है, इन क्रॉप्स के बारे में पर्टिकुलरली जानकारी ले लेते हैं, ओके। तो भैया सबसे पहले है राइस। तो राइस क्या है? राइस हमारे लिए एक स्टेपल फूड है for overwhelming majority of population in India, ठीक है। बहुत ज़रूरी क्रॉप्स है, बहुत सारे लोग खाते हैं राइस को, ऑलमोस्ट हर कोई ही कंज्यूम करता है इसको, ठीक है ना, एक मेजर स्टेपल फूड है इंडिया का, ठीक है। राइस के बारे में और बात करें तो राइस की ऑल ओवर इन वर्ल्ड में कितनी वैरायटीज़ है, तीन हज़ार से ज़्यादा वैरायटी जो है वो डिफरेंट एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन, भैया क्लाइमेट के साथ राइस भी अलग अलग तरीके की होती है, ठीक है ना, और तीन हज़ार से ज़्यादा वैरायटीज़ है ऑल ओवर वर्ल्ड में, ठीक है। इसके बाद these are successfully grown from sea level up to about two thousand metre of altitude. भैया सी लेवल से 2000 मीटर की ऊंचाई तक का ये अच्छे से उग जाती है, ठीक है। ह्यूमिड एरिया में भी अच्छे से हो जाती है, आपकी जो ईस्ट ईस्ट ईस्टर्न इंडिया है वहाँ पे बहुत अच्छे से होती है, ठीक है। ड्राई एरियाज जो है जहाँ पर आप इरीगेटेड करते हो, ठीक है, जैसे पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, यहाँ पर भी इरीगेशन की मदद से काफ़ी अच्छे से हो जाती है राइस, ठीक है। इसके अलावा नॉर्थ राजस्थान में भी आपको राइस हो जाएगी, ठीक है।
इसके अलावा southern state and West Bengal, ठीक है, साउथ के स्टेट और वेस्ट बंगाल में क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत अच्छी होती है राइस के उगने के लिए, ठीक है, इसीलिए जो कल्टीवेशन ऑफ राइस जो होता है यहाँ पे टू और थ्री क्रॉप्स हो जाती है आपका एक साल के अंदर, ठीक है। कहाँ? वेस्ट बंगाल और साउथ स्टेट्स में। वेस्ट बंगाल में तो क्या है सबसे ज़्यादा राइस होता ही होता है, ठीक है, याद रखना इसको भी कि वेस्ट बंगाल जो है मैक्सिमम प्रोड्यूसर है, ठीक है, किसका? राइस का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद West Bengal farmer growth three crops of rice, rice की तीन क्रॉप होती है कहाँ वेस्ट बंगाल में, कौन कौन सी? औस, अमन और बोरो, याद रखना है इसको, ठीक है। इसके बाद in Himalaya north west part of country it is grown as kharif crop, ठीक है ना। हिमालय में ये खारिफ क्रॉप के स-, के टाइम पे उगती है, जब साउथ वेस्ट मानसून आता है ना भैया, साउथ वेस्ट मानसून बारिश वारिश होती है, उस समय गर्मी भी बहुत होती है, तो तब ये उगती है कहाँ? साउथ ये नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, ठीक है। इसके बाद इंडिया कंट्रीब्यूट, इंडिया जो है वर्ल्ड का 21.6% राइस का प्रोडक्शन करता है और इसी वजह से इंडिया जो है वो सेकंड नंबर पर आ जाता है। कितने नंबर पे? सेकंड नंबर पे, चाइना के बाद। 2016 का डेटा है, ओके। इसके बाद one fourth of total crop area जो कंट्री का है उसमें हम राइस उगाते हैं, ठीक है। चार में से एक एरिया में राइस उगी रही होगी, ठीक है। इसके अलावा जो वेस्ट बंगाल है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है राइस का। इसके अलावा यूपी, पंजाब, यहाँ पे राइस क्या है सबसे ज़्यादा होती है कंट्री की, ठीक है। अगर हम यील्ड लेवल ऑफ राइस की बात करें, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा पर्टिकुलर एरिया के अंदर कहाँ उगती है राइस, तो वो उगती है पंजाब के अंदर, ठीक है ना। प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, यील्ड से मतलब प्रोडक्टिविटी से होता है, प्रोडक्शन से नहीं, ठीक है। प्रोडक्शन तो मात्रा हो गई, प्रोडक्टिविटी यानी कि पर एरिया में आप मैक्सिमम कहाँ निकाल रहे हैं, तो पंजाब में, फिर तमिलनाडु, फिर हरियाणा, फिर आंध्र प्रदेश, फिर तेलंगाना, फिर वेस्ट बंगाल, फिर केरला, ठीक है। तो इनका सीक्वेंस याद कर लेना कि पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश, यहाँ पे राइस अच्छे से उगता है, यहाँ पे यील्ड अच्छी होती है उनकी, ठीक है। इसके अलावा जो राइस कल्टीवेशन है in the irrigated part of Punjab हो गया या हरियाणा हो गया, ये स्टार्ट किया गया था कब? नाइनटीन सेवेंटीज़ में, ठीक है, ग्रीन रिवोल्यूशन के टाइम पे, ओके। इसके बाद yield of crop is very low in the rain fed area of Madhya Pradesh हो गया, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। भाई याद रखना कहाँ पे यील्ड अच्छी होती है, कहाँ पे बेकार होती है, ठीक है ना। वर्ल्ड का कितना परसेंट हम लोग प्रोड्यूस करते हैं। पंजाब में जो तीन टाइप की राइस है, औसम एंड बोरो, ठीक है ना, इसको भी याद रखना आप लोग अच्छे से, ठीक है ना। ये क्वेश्चंस वन वर्ल्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और राइस के बारे में पर्टिकुलरली भी पूछ सकता है और आपसे सीरियल क्रॉप के बारे में भी पर्टिकुलरली पूछ सकता है, तो वहाँ भी आपको राइस के बारे में लिखना पड़ेगा, ओके। तो ये डेटास वगैरह है, ये याद करने पड़ेंगे। इसके बाद इस मैप को देख लीजिए आप, जो ये मेजर एरिया से डार्क से थोड़ा कलर है यहाँ पे, जो ये डार्क वाले एरिया है कोस्टल के, साउथ के, ठीक है ना, यहाँ पे क्या है, ये जो ब्रह्मपुत्रा वैली हो गई, यहाँ पे राइस जो है काफ़ी अच्छी हो जाती है, ठीक है ना। और माइनर एरियाज कौन से हो गए, थोड़े से internal part, north west part जो है आपके, ठीक है ना, और जो वेस्टर्न की तरफ को जो एरिया आ जाता है आपका, वहाँ पे क्या है, ये माइनरली उगती है, ठीक है। बस एक बार ऑब्जर्वेशन करनी है इसकी, ठीक है, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दूसरा है वीट, ठीक है। तो वीट जो है हमारी कंट्री का second most important cereal crop है भैया, राइस के बाद दूसरे नंबर पे आता है किसका, वीट का।
ओके, इसके बाद India produces about 12.3% of total wheat cultivation of world. World का 12.3% जो वीट प्रोडक्शन होता है वो इंडिया में होता है अकॉर्डिंग टू 2016 डेटा, ठीक है। It is primarily a crop of temperate zone, temperate zone में उगती है, ठीक है ना। Hence is cultivation in India done during winter. Rabi season, wheat कब उगती है भैया? राबी सीजन में उगती है। कब? जब जाड़ा होता है, पानी की अवेलेबिलिटी कम होती है, ठीक है ना। इसके बाद about 85% of total area under this crop is concentrated in north. 85% area इसका कहाँ है? नॉर्थ में। ये मतलब ये मैक्सिमम नॉर्थ या सेंट्रल रीजन में होती है कंट्री के, जैसे इंडो गंगेटिक प्लेन जो है, मालवा प्लेट्यू, हिमालय, ठीक है, 2700 मीटर की ऊंचाई तक का इसको हम उगाते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो 14% क्रॉप्ड एरिया है हमारा इसके अंदर, किसके अंदर? वीट के अंदर, ठीक है ना, कंट्री का। इसके बाद यूपी में सबसे ज़्यादा होता है वीट, फिर मध्य प्रदेश, फिर पंजाब, ठीक है, यूपी, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, ठीक है, यहाँ पर क्या लीडिंग प्रोड्यूसर हैं ये किसके? वीट के, ओके। इसके अलावा yield level of wheat is very high, ठीक है, यील्ड लेवल ऑफ जो वीट का होता है बहुत ज़्यादा हाई होता है, अबव फोर थाउजेंड के जी पर हेक्टेयर, कहाँ पे? पंजाब में सबसे ज़्यादा, फिर हरियाणा में, ठीक है। इसके अलावा जो आपका उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, यहाँ पर भी यील्ड काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो स्टेट लाइक मध्य प्रदेश की बात करेंगे, हिमाचल प्रदेश की बात करेंगे, जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, यहाँ पर जो वीट है ये ग्रो होती है अंडर रेन फेड कंडीशन, तो इसकी वजह से जो यील्ड होता है काफ़ी कम होता है। कहाँ यील्ड कम होता है याद रखना, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ओके। इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आप मैप देख लीजिए इसका, तो मैप देख के समझ में आता है कि जो मेजर एरियाज है आपके जो वीट कल्टीवेशन में आते हैं वो आपके क्या है, नॉर्थ का पार्ट है, ठीक है ना, नॉर्थ का या नॉर्थ सेंट्रल का पार्ट है आपका, ठीक है। इसको समझ गए, ठीक है, मैप को बस एक बार ऑब्जर्व करना है। अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है ज्वार, ठीक है। सो भैया ज्वार क्या होता है आपका? सो जो coarse cereal together occupy about sixteen point fifty percent, ठीक है ना। ज्वार आपका कोर्स ग्रेन है, ठीक है, मोटा अनाज बोलते हैं इसको हम, ठीक है। ये जो मोटा अनाज है हमारी कंट्री का 16.50% को ऑक्यूपाई करता है। इसमें से भी ज्वार कहो या सोरगुम बोलो, ठीक है ना, ये अकेला 5.3% है इसके पास, ठीक है ना। ज्वार कितना है? 5.3% है, याद रखना ज्वार इंपॉर्टेंट है। ज्वार कोर्स ग्रेन के अंदर आता है, कोर्स ग्रेन का एरिया 16.50 है और कोर्स ग्रेन की एक वैरायटी ज्वार है जो 5.3% एरिया ऑक्यूपाई करती है इनमें से, ओके। इसके बाद महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा आपका ज्वार होता है, ठीक है, आधे से ज़्यादा जो ज्वार है ना कंट्री का यहीं होता है, ठीक है। महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटका हो गया, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ भी ज्वार होता है, ठीक है ना। इसके बाद it is sown in both kharif and rabi season, ठीक है, खारिफ हो या रा-, रा-, राबी सीजन हो, दोनों में आप ज्वार को उगा सकते हैं, ठीक है। कहाँ? साउथ स्टेट में, क्योंकि गर्मी चाहिए इसको तो गर्मी मिलती है बराबर, ठीक है, साउथ स्टेट में, ठीक है, but it is a kharif crop in North India where it is mostly grown as a fodder crop. North India में इसको आप उगाते हो कैसा, इसको आप उगाते हो ऐसा खरीफ क्रॉप, ठीक है ना, ठीक है, जो यूज़ होता है किसके लिए, फोडर वगैरह के लिए, चारे वगैरह के लिए, ठीक है। ज्वार के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है, प्लीज़ रिमेंबर दिस, ठीक है, अबाउट द ज्वार। इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है बाजरा। ज्वार पढ़ लिया, बाजरा पढ़ते हैं। तो बाजरा जो है, bajra is sown in hot and dry climatic condition in north west and the western part of the country. हमारी कंट्री का जो नॉर्थ वेस्ट का पार्ट है ना, ये होता है ना नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो जो नॉर्थ वेस्ट वाला पार्ट है ना इंडिया का, वहाँ पे ये जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे बाजरा बहुत होता है, गर्मी बहुत चाहिए इसको, ठीक है। This coarse cereal occupy 5.2% of total crop area. हमारी कंट्री का बाजरा कितना परसेंट ऑक्यूपाई करता है भैया, 5.2%। लीडिंग स्टेट, जो लीडिंग प्रोड्यूसर है वो कौन से हैं, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र बाजरा महाराष्ट्र में बहुत होता है, गुजरात में बहुत होता है, यूपी में बहुत होता है, राजस्थान, हरियाणा, यहाँ बहुत होता है बाजरा, ठीक है। इसके बाद being a rain fed crop, ठीक है, the yield level of this crop is low in Rajasthan, ठीक है, क्योंकि ये रेन में निर्भर करती है क्या बाजरा, तो इसलिए राजस्थान में इसका जो उत्पादन है, जो यील्ड है वो कम है, ठीक है ना। फ्लक्चुएट करता है ईयर टू ईयर। भैया कभी बारिश अच्छी हो गई तो बाजरा की खेती अच्छी, नहीं भी बारिश अच्छी तो बाजरा की खेती उतनी अच्छी नहीं, ठीक है। इसके बाद yield of this crop has increase during recent year, ठीक है, स्पेशली हरियाणा और गुजरात में इसकी जो क्रॉप है वो काफ़ी अच्छी हो गई है। पता है क्यों? क्योंकि वहाँ पे इरिगेशन करने लग गए वो लोग और इरिगेशन काफ़ी अच्छा हो गया है, ठीक है ना, due to drought resistant variety and expansion of irrigation, ठीक है ना। जो ड्रॉट वगैरह है और सूखा जो पड़ता है, ठीक है, उसके जो उपाय हैं वहाँ अच्छे करे गए हैं, ठीक है ना, उससे बचने के, और इरिगेशन फैसिलिटीज़ अच्छी कर दी गई है, इसलिए वहाँ पर बाजरा होता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। इतना से बच गए बाजरा के बारे में, तो आगे बढ़ते हैं, ओके। इसके बाद है भैया मेज, मकई। मकई को समझ लेते हैं। मकई क्या है आपकी, मकई आपकी एक फोडर क्रॉप है। कौन सी क्रॉप है भैया? फोडर क्रॉप है, ठीक है ना। ये कैसे ग्रो होती है? Under semi arid climatic conditions इसको हम ग्रो करते हैं, किसको? मक्के को, ठीक है। मकई जो मेज है, मेज जो है ये आपको ऑक्यूपाई करती है 3.6% ऑफ टोटल क्रॉप एरिया हमारी कंट्री का। भैया मकई के अंदर कितना परसेंट एरिया आता है? 3.6%। अब ये डिटेल्ड वाले क्वेश्चन है ना कि कितना परसेंट किस क्रॉप के अंदर आता है, ये पूछा जाता है सी यू ई टी वगैरह में या आपके एम सी क्यूज़ वगैरह में। वहाँ आप गलत आंसर नहीं कर सकते ना, वहाँ पर आपके पास ऑप्शन नहीं है कि ये, ये चीज़ छोड़ के ये लिख दूँ, नहीं, वहाँ पर आपको बस टिक मारना है। तो वहाँ के लिए डेटा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो उसको प्लीज़ याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। इसके बाद it is sown all over India except Punjab, eastern and north eastern region, ठीक है। हर जगह उगाया जाता है पंजाब को, या जो हमारा ईस्ट वाला पार्ट है या जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है वहाँ पे छोड़ के हर जगह उगाया जाता है इसको, किसको? मक्के को, ठीक है। तो लीडिंग प्रोड्यूसर जो मेज के हैं वो है कर्नाटका, बहुत होता है भाई वहाँ, मध्य प्रदेश में बहुत होता है, बिहार में बहुत होता है, आंध्र प्रदेश में बहुत होता है, तेलंगाना, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ये क्या है आपके लीडिंग प्रोड्यूसर है, ठीक है। इसके बाद yield level of maize is higher than other coarse cereal, जो अदर कोर्स सीरियल है उनसे ज़्यादा इसका यील्ड होता है। किसका भैया? मेज का, ठीक है। It is high in southern states and decline toward central part. Central part की तरफ को डिक्लाइन करते रहते हैं और सदर्न स्टेट में बहुत ज़्यादा होते हैं क्या? मकई, मेज वगैरह। ओके, इतने समझ गए तो आगे बढ़ते हैं भैया। इसके बाद दालों की बात करते हैं। आ गई पल्सेस। पल्सेस की बात तो भैया पल्सेस जो है ये रिच सोर्स होता है प्रोटीन का, ठीक है। वेजिटेरियन फूड के अंदर सबसे अच्छा प्रोटीन मिलता है आपको दालों के अंदर, ठीक है। ये लेगुमिनी क्रॉप होती है। लेगुमिनी का मतलब होता है कि ये नेचुरली फर्टिलिटी बढ़ा देती है सॉइल की। दाल उगाओगे तो वहाँ फर्टिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि ये क्या कर देती है? नाइट्रोजन फिक्स, जो नाइट्रोजन की कमी हो जाती है ना सॉइल में, उसको फिक्स कर देती है। कौन? दालें, ठीक है। इसके बाद इंडिया जो है लीडिंग प्रोड्यूसर है भाई दालों का, दालें सबसे ज़्यादा इंडिया में होती है, ठीक है। इसके बाद the cultivation of pulses in the country is largely concentrated in the dry land of Deccan and central plateau and north west part of country. हमारी कंट्री का जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, सेंट्रल प्लेट्यू है, जो ड्राई लैंड है डेक्कन के, वहाँ पे बहुत अच्छा होता है क्या? दाल वगैरह, याद रखना, ठीक है। डेक्कन का जो ड्राई लैंड वगैरह है, ठीक है ना, और सेंट्रल प्लेट्यूज है, नॉर्थ वेस्ट पार्ट है कंट्री का, वहाँ बहुत अच्छी होती है दालें, ठीक है। इसके अलावा दाल वगैरह जो है ये हमारी कंट्री का 11% ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है। इसमें भी ग्राम एंड तुर जो है ना, ग्राम और तुर जो है मेन पल्सेस हैं जो इंडिया की, जो इंडिया में कल्टीवेट होती है। ग्राम और तुर के बारे में याद रखना प्लीज़, ठीक है ना। इसके बाद ग्राम और तुर को हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। या इसके बाद है ग्राम, ठीक है। ग्राम जो है कल्टीवेट होता है कहाँ? सब ट्रॉपिकल एरिया में, ठीक है ना, सब ट्रॉपिकल एरिया में। It is mostly rain fed crop, ठीक है, बारिश पे ही डिपेंड हो जाती है और उग भी जाती है कम पानी में, ठीक है ना। कल्टीवेटेड ड्यूरिंग राबी सीजन, ठीक है ना, राबी सीजन ठंडों के टाइम पे उगती है, ठीक है ना, in the central western and north west part of country, ठीक है। इसके बाद at present gram cover 2.8% of total crop area of country. हमारी कंट्री का 2.8% जो एरिया है वो ग्राम के अंदर आता है भैया, कहाँ आता है? ग्राम के अंदर। इसके बाद जो मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना, राजस्थान, ये मेन प्रोड्यूसर है किसके? दाल वगैरह के। याद रखना भैया, मध्य प्रदेश टॉप में आता है, मध्य प्रदेश पर दालें बहुत होती है, कुछ हो ना हो दाल बहुत होती है, सोयाबीन बहुत बड़ा, बहुत अच्छा होता है कहाँ? मध्य प्रदेश में, ठीक है। दाल वगैरह भी बहुत होती है, दाल उत्तर प्रदेश पे बहुत हो रही है, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश पे, तेलंगाना, राजस्थान जो थोड़े गर्म स्टेट है वहाँ बहुत हो रही है, ठीक है। इसके अलावा the yield of this crop continue to low and fluctuate from year to year even in a irrigated area, ठीक है। जो यील्ड होता है ना ग्राम का, वो फ्लक्चुएट करता है, क्योंकि ये मोस्टली क्या है कि आपकी रेन फेड क्रॉप है इस वजह से, ठीक है। बट जहाँ पे इरीगेशन की फैसिलिटीज़ भी अच्छी है ना, इरीगेटेड एरिया है, वहाँ पर भी ये फ्लक्चुएट करता है, कौन? ग्राम, ठीक है। इसके बाद है आपका तुर, तुर यानी कि अरहर बोलेंगे, ठीक है। तो जो तुर होता है अरहर, ये तुर हमारा सेकंड इंपॉर्टेंट पल्सेस है कंट्री की, ठीक है, दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट पल्सेस है। It is also known as red gram और पिजन पी, ठीक है, याद रखना भैया, तुर को हम अरहर भी बोलते हैं और इनका अदर नेम है रेड ग्राम और पिजन पी वगैरह, ओके।
इसके बाद it's cultivated over marginal land and under rain fed condition. भैया इसको मार्जिनल लैंड में उगा दो या अंडर रेन फेड कंडीशन में इसको उगाया जाता है। कहाँ पे? ड्राई एरिया में, सेंट्रल इंडिया के या सदर्न स्टेट के, ठीक है, ड्राई कंडीशन में उगेगी ये। Okay, this crop occupy about two percent of total crop area. हमारी कंट्री का टू परसेंट एरिया ही खाली तुर अरहर की दाल में उगता है, ठीक है ना। इसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र भैया महाराष्ट्र में अरहर सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। कंट्री में अगर तीन अरहर हो रही है ना तो उसमें से एक खाली महाराष्ट्र के अंदर होगी, ठीक है ना, इतना समझ लो, ठीक है। महाराष्ट्र टॉप में आता है, ठीक है, ये आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा महाराष्ट्र के अलावा यूपी, कर्नाटका, गुजरात, मध्य प्रदेश में भी तूर अरहर होती है, लेकिन महाराष्ट्र याद रखना, महाराष्ट्र वन वर्ल्ड के लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे क्या है, तूर अरहर सबसे ज़्यादा होती है। ओके, इतना समझ गए तूर के बारे में, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है भैया ऑयल सीड, जो तेल वगैरह होते हैं, एडिबल ऑयल होते हैं, खाना बनाते हो ना तेल में, तो उसी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो ऑयल सीड है are produced for extracting edible oil. भैया खाने वाले तेल को निकालने के लिए हम लोग ऑयल सीड को प्रोड्यूस करते हैं। ऑयल सीड कहाँ होती है? ड्राई लैंड जो होता है ना, मालवा प्लेट्यू, ठीक है, मालवा प्लेट्यू में होता है। मराठावाड़ा जो महाराष्ट्र में है वहाँ होता है, गुजरात में होता है, राजस्थान में होता है, तेलंगाना, रायलसीमा हिल जो आंध्र प्रदेश की है वहाँ होता है, कर्नाटका प्लेट्यू में होता है, ठीक है। इन सभी जो लोकेशंस को मैप में लोकेट करने की कोशिश करना, ठीक है ना, कि ऑयल सीड कहाँ पे होती होगी, और ये सारे स्टेट आपको गर्म लगेंगे, ठीक है ना, गर्म जगह लगेगी जहाँ पे पानी कम होता है, ठीक है। इसके अलावा these crop together occupy fourteen percent, हमारी कंट्री का चौदह परसेंट एरिया जो है ऑयल सीड के अंदर आता है, ठीक है। इसके अलावा groundnut, rape seed, mustard, soybean, sunflower, ये हमारे मेन ऑयल सीड क्रॉप्स है जो कंट्री के अंदर ग्रो होती है, ठीक है। अब इसके अलावा मैं एक और जानकारी दे देता हूँ ऑयल सीड के बारे में कि मैक्सिमम जो ऑयल है, पता है हमारी कंट्री सबसे ज़्यादा कंज्यूम कर देती है ऑयल को, ठीक है ना, प्रोड्यूस भी यहाँ पर बहुत होता है और कंज्यूम भी बहुत होता है, ठीक है। तो हमारी कंट्री में ऑयल की डिमांड हमेशा काफ़ी रहती है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, ऑयल के सबसे बड़े इम्पोर्टर भी हैं, बाहर से ऑयल बहुत मंगाते हैं हम लोग, जितना प्रोड्यूस नहीं करते ना उससे ज़्यादा हम ऑयल मंगा लेते हैं, यानी कि पचास परसेंट से ज़्यादा हम लोग ऑलमोस्ट ऑयल बाहर से मंगाते हैं, ओके। इसके बाद ऑयल को पढ़ लेते हैं। सबसे पहले आएगा आपका ग्राउंड नट, ठीक है। So India produces about sixteen percent of total groundnut production in the world. World का sixteen point six percent groundnut हमारे वहाँ होता है दो हज़ार सोलह के अकॉर्डिंग, ठीक है। It is largely a rain fed crop है, बारिश पर निर्भर करती है, ठीक है, ड्राई लैंड वगैरह में होती है mostly, but in southern state it is cultivated during rabi season as well, ठीक है। वैसे तो ये खरीफ क्रॉप है, बट सदर्न स्टेट की बात करेंगे तो भैया इसको आप रबी सीजन में भी उगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक बाद it cover about three point six percent of total crop area of a country. हमारी कंट्री का थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट एरिया जो है वो ग्राउंड नट के अंदर आ जाता है, ठीक है।
इसके बाद गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ठीक है ना, ये स्टेट सारे याद रखना आप लोग, ठीक है। ये क्या है, लीडिंग प्रोड्यूसर है आपके ग्राउंड नट के, ठीक है। टॉप में कौन आ गया आपका, गुजरात आ गया, ठीक है ना, ठीक है। इसके बाद yield of groundnut is comparatively high in Tamil Nadu. Tamil Nadu में जो ग्राउंड नट की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी होती है और जो प्रोडक्शन है ना वो भी काफ़ी अच्छा होता है, मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर में मैक्सिमम प्रोडक्शन यही होता है, ठीक है। एक एरिया के अंदर मैक्सिमम प्रोडक्शन, इसी को यील्ड बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या पार्शली इरीगेटेड है, मतलब थोड़ा बहुत इसको इरीगेशन भी दिया जाता है। इसके बाद but its yield is low in Telangana, Andhra Pradesh and Karnataka. But इसकी जो यील्ड है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका में कम है, ठीक है, किसके मुकाबले, तमिलनाडु के मुकाबले। इतना समझ गए ग्राउंडनट के बारे में, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है रेप सीड एंड मस्टर्ड। भैया रेप सीड और मस्टर्ड को समझ लेते हैं। तो भैया जो रेप सीड एंड मस्टर्ड है ये कॉम्प्राइजेस सेवरल ऑयल सीड। इसके अंदर बहुत सारी ऑयल सीड आ जाती है रेप सीड और मस्टर्ड के, जैसे आपने राई का नाम सुना होगा, सरसों का नाम सुना होगा, तुरई का नाम सुना होगा, ठीक है, तारा मीरा का नाम सुना होगा, ये सब आपके रेप सीड और मस्टर्ड के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। ये सब क्या है आपके, these are sub tropical crops है, ठीक है, जो कल्टीवेटेड होते हैं कब, रबी सीजन में, ठीक है, ठंडों के टाइम पे जब नॉर्थ इंडिया में ठंड होती है, ठीक है, और नॉर्थ वेस्ट पार्ट में ही मैक्सिमम होते हैं और सेंट्रल पार्ट में ही ये होते हैं, ठीक है। इसके बाद about two third of cultivated area under this crop is irrigated, ठीक है, तीन में से दो पार्ट क्या है इसका इरीगेटेड है, यानी कि आप इरीगेशन वहाँ पर प्रोवाइड करते हो, ओके। इसके बाद these oil seed together occupy about two point five percent of total crop area in a country, ठीक है। जो ये ऑयल सीड है हमारी, ये 2.5% ऑफ टोटल क्रॉप एरिया जो कंट्री का है ऑक्यूपाई करती है, ओके। इसके बाद Rajasthan contribute about one third production. Rajasthan के अंदर कितना होता है, वन थर्ड, तीन में से एक पार्ट राजस्थान के अंदर होगा, यानी राजस्थान क्या है, रेपसीड मस्टर्ड का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करने वाला स्टेट है, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा और मध्य प्रदेश में भी रेपसीड और मस्टर्ड काफ़ी अच्छी होती है, याद रखना, राजस्थान फिर हरियाणा, ओके। इसके बाद yield of this crop are comparatively high in Haryana and Rajasthan, ठीक है ना, हरियाणा और राजस्थान में इसकी जो यील्ड है ना वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है, याद रखोगे। और सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है, राजस्थान में। क्यों? राजस्थान में गर्मी बहुत पड़ती है इस वजह से, ओके। इसके बाद अदर ऑयल सीड पढ़ लेते हैं भैया। अदर ऑयल सीड क्या है, जैसे सोयाबीन और सनफ्लावर है आपकी अदर ऑयल सीड है जो एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, वैसे वैसे और भी है बट एनसीईआरटी के अंदर इतना ही गिवन है, तो इसको पढ़ लेते हैं। तो soybean is mostly grown in Madhya Pradesh. Soybean सबसे ज़्यादा भाई मध्य प्रदेश में बहुत होती है सोयाबीन, फिर महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर आता है, सोयाबीन पहले नंबर पर, और ये दोनों स्टेट मिलकर नाइन्टी परसेंट जो हमारा आउटपुट है सोयाबीन का वो देते हैं। इतनी जानकारी काफ़ी है, बहुत है। इसके अलावा जो सनफ्लावर है ना, ये कहाँ कल्टीवेटेड होता है भैया, ये मोस्टली आपका कंसनट्रेटेड है कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, ठीक है ना। और जो एडजॉइनिंग एरिया है महाराष्ट्र के, याद रखना, ठीक है ना। आपका सनफ्लावर कहाँ होता है, कर्नाटका मैक्सिमम, आंध्र प्रदेश, ठीक है, साउथ के स्टेट में होता है, ठीक है। It is minor crop in north part, north part में बहुत कम होता है, माइनर क्रॉप है वहाँ पे। और इसकी जो यील्ड है क्या है, काफ़ी ज़्यादा है नॉर्थ में, ठीक है ना। नॉर्थ में इसकी यील्ड ज़्यादा है, क्यों? क्योंकि जहाँ पर भी ये होता है वहाँ पे इरिगेशन दिया जाता है अच्छा खासा, ठीक है। वैसे नॉर्थ में ये माइनर क्रॉप है, यानी कि उगती कम है, लेकिन इसका जहाँ पर भी उगेगी यील्ड अच्छा होगा, ठीक है।
इतना ठीक है ऑयल सीड के बारे में, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। के बाद हम लोग देख लेते हैं फाइबर क्रॉप, ठीक है ना, नेक्स्ट टाइप की क्रॉप है ये। तो क्या होता है कि these crop provide us fibre, fibre वगैरह प्रोवाइड करते हैं, वो क्लोथ वगैरह, बैग्स वगैरह, शैक्स वगैरह, ठीक है ना, ये सब बनाने के लिए काम में आ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जो कॉटन और जूट है, ये दो मेन फाइबर क्रॉप है जो कंट्री के अंदर उगाई जाती है, ठीक है। इतना समझ गया कॉटन के बारे में। इसके बाद आपका कॉटन है भैया, कॉटन क्या होता है, आपका ट्रॉपिकल क्रॉप होता है जो खरीफ सीजन में उगता है, ठीक है ना, खरीफ सीजन में उगेगा, ठीक है, in semi arid areas of a country, हमारी कंट्री की जो सेमी एरिड एरियाज है वहाँ पे, ठीक है। सेमी एरिड क्या होता है भैया, एरिड हो गया प्रॉपर सूखा, ठीक है, जहाँ पे मतलब बारिश वारिश बहुत ही कम हो जा रही है। सेमी एरिड उससे थोड़ा अच्छा होता है, ठीक है, वहाँ पर थोड़ी बहुत बारिश होती है साल में, इतना बंजर वाला एरिया नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद India lost its large production of cotton, ठीक है, हमने पाकिस्तान को खो दिया था पार्टीशन के टाइम पे, ठीक है। बट इसके अलावा क्या हुआ कि हमारा जो कंसिडरेबली इंक्रीज़ हो गया था, क्या बोलते हैं, जो हमारा एकरेज है ना, वो हमारा कंसिडरेबली इंक्रीज़ हो गया था पचास सालों में, ठीक है ना। बट हमने काफ़ी अच्छा एरिया जो है पाकिस्तान को खो दिया था, ओके। इसके बाद इंडिया ग्रो बोथ, ठीक है, दोनों तरह की हमारे वहाँ कॉटन उगती है। पहली है शॉर्ट जो स्टेपल है, जो इंडिया टाइप की है, वो भी। उसके अलावा जो लॉन्ग स्टेपल है अमेरिका, जिसको हम लोग नारमा बोलते हैं, वो भी हमारे वहाँ होती है। भैया कहाँ होती है नारमा? ये होती है नॉर्थ वेस्ट पार्ट में। भैया याद रखना, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि शॉर्ट स्टेपल नारमा कहाँ होती है, भैया ये होती है नॉर्थ वेस्ट पार्ट में, ओके। और लॉन्ग स्टेपल होती है, ये भी याद रखना, एग्जाम में कंफ्यूजन हो जाता है कि भैया लॉन्ग स्टेपल है या शॉर्ट स्टेपल है, ओके। इसके बाद India rank second in the world in the production of cotton after China, China के बाद दूसरे नंबर पे आता है हमारा, ठीक है ना। इसके बाद इंडिया जो है कॉटन में ऑक्यूपाई करता है टोटल क्रॉप एरिया कितना, 4.7% एरिया हमारे पास है, किसमें, कॉटन में, ओके। इसके अलावा there are three cotton growing area, तीन कॉटन ग्रोइंग एरिया है, पहला है पंजाब, दूसरा हरियाणा, फिर राजस्थान। कोई पूछेगा मैक्सिमम कॉटन कहाँ होता है, तो होता है भैया राजस्थान, हरियाणा, पंजाब में, ओके। इसके अलावा थ्री कॉटन ग्रोइंग एरिया है, ठीक है ना, पहला है पंजाब, हरियाणा और नॉर्थ राजस्थान जो नॉर्थ वेस्ट का हो जाएगा। इसके अलावा गुजरात और महाराष्ट्र ये वेस्ट का हो जाएगा हमारा, ठीक है ना, ठीक है। इसके अलावा जो प्लेट्यूस है आंध्र प्रदेश के, कर्नाटका, तमिलनाडु के, ठीक है ना, ये हो जाएगा तीसरा, ठीक है ना। ये तीन मेन रीजन्स है, याद रखना है इनको कहाँ कहाँ होता है, ठीक है ना। इसके अलावा जो गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, ये स्टेट में सबसे ज़्यादा इन्हीं में होता है। कोई पूछेगा कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा होता है भाई कॉटन, तो वो होता है हमारा गुजरात में, फिर महाराष्ट्र में, फिर तेलंगाना में। इतना समझ गए कॉटन के बारे में, तो आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद है जूट। भैया जूट एक इंपॉर्टेंट क्रॉप है, मोस्टली आपकी ये वेस्ट बंगाल वगैरह में होती है, ठीक है ना। ये आपकी क्लोथ वगैरह बनाने में, बैग वगैरह, शैक्स वगैरह बनाने में या डेकोरेटिव आइटम बनाने में काम आ जाती है। वेस्ट बंगाल में ऐसा कैश क्रॉप होती है। क्या होती है? कैश क्रॉप। कहीं पूछेगा कैश क्रॉप का एग्जाम्पल दो, तो भैया जूट हो गया, ठीक है ना। ये वेस्ट बंगाल और एडजॉइनिंग पार्ट में, मतलब उससे जुड़े हुए पार्ट में हो जाती है आसपास, ठीक है।
India ने अपना बहुत बड़ा जो एरिया था जूट का वो बांग्लादेश को खो दिया था, ठीक है, पार्टीशन के बाद, ठीक है। एट प्रेजेंट आज के समय में इंडिया जो है three fifth of jute production करता है, यानी वर्ल्ड में पाँच प्रोडक्शन हो रहा है तो उसमें से तीन इंडिया में होगा, ठीक है। और वेस्ट बंगाल जो हमारा अकेला है वो हमारा थ्री फोर्थ प्रोडक्शन करता है कंट्री का। भैया हमारी कंट्री में अगर चार हो रहा है जूट तो तीन होगा हमारा वेस्ट बंगाल में, यानी वेस्ट बंगाल लीडिंग है किसमें, जूट में। इसके बाद बिहार और आसाम में भी जूट का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। इसके बाद being concentrated only in a few state this crop account for about 0.5% total crop area of a country. भैया कितना एरिया ऑक्यूपाई करता है पूरी कंट्री का, खाली 0.5% एरिया, ओके। तो जूट के बारे में इतनी चीज़ समझ गए, ये डेटा बहुत है I think exam में लिखने के लिए। तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अदर टाइप की क्रॉप्स जो है जो कंट्री में होती है, जैसे शुगर केन हो गया, टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, इनको भी देख लेते हैं। तो भैया पहले है शुगर केन, ठीक है। शुगर केन को समझते हैं गन्ना वगैरह। तो गन्ना जो है ये एक ट्रॉपिकल क्रॉप है, ठीक है। ट्रॉपिकल क्रॉप क्यों है? क्योंकि इसको पानी बहुत चाहिए। ये क्या है, रेन फेड कंडीशन में उगती है, ठीक है। It is cultivated in sub humid and humid climate. Climate क्या चाहिए, सब ह्यूमिड या ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए इसको। But it is largely an irrigated crop in India. India में मोस्टली इसका इरीगेशन किया जाता है, ठीक है, क्योंकि बारिश में पानी उतना नहीं मिल पाता है तो उसका इरीगेशन करते हैं हम लोग, ठीक है। इन इंडो गंगेटिक प्लेन्स, जो इंडो गंगेटिक प्लेन्स है वहाँ पे इसका जो कल्टीवेशन है ये लार्जली कंसनट्रेटेड है, जैसे उत्तर प्रदेश में बहुत हो जाता है, ठीक है। इसके बाद sugar cane growing area in the western India is spread over Maharashtra and Gujarat, ठीक है। जो शुगर केन ग्रो करने वाले एरिया है वेस्ट इंडिया के वो आपके महाराष्ट्र और गुजरात है, ठीक है। इसके अलावा in southern India, south India की बात करें, it is cultivated in irrigated tracts of Karnataka. South India में कर्नाटका में बहुत हो जाता है, तमिलनाडु में, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में बहुत होता है, ठीक है। इसके बाद इसकी इंपॉर्टेंट बात करें तो पता है इंडिया जो है सेकंड नंबर पे आ जाता है शुगर केन प्रोडक्शन में ब्राजील के बाद, 2015 का डेटा है ये, ठीक है। इसके बाद it account for about 19% of world production. World का कितना प्रोडक्शन करते हैं हम लोग, 19%, ठीक है ना। इसके बाद but it occupied 2.4% of total crop area. खाली हमारी कंट्री का 2.4% एरिया ही हम ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है, किसमें, शुगर केन के ग्रो करने में, ठीक है। इसके बाद UP produces about two fifth of sugar cane. पाँच में से दो शुगर केन कहाँ होते हैं भैया, यूपी में, ठीक है ना। इसके बाद महाराष्ट्र में बहुत होता है, फिर कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ये क्या है, लीडिंग प्रोड्यूसर है हमारे, ठीक है, शुगर केन के अंदर। इतने समझ गए, एक बार पढ़ लेना इसको अच्छे से, ठीक है। शुगर केन इंपॉर्टेंट है, हो सकता है दो नंबर पर आ जाए एग्जाम में, ठीक है। बस एक बार पढ़ना है अच्छे से, याद हो जाता है, ओके। इतना समझ गए, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट टाइप की क्रॉप है टी। तो भैया टी की आपकी प्लांटेशन क्रॉप है, बीवरेज के लिए यूज़ होती है, पीने वगैरह के लिए, ठीक है ना। ब्लैक टी लीव जो होते हैं फर्मेंटेड होते हैं, याद रखना। ग्रीन टी लीव्स क्या होते हैं, अनफर्मेंटेड होते हैं। पूछेगा फर्मेंटेड कौन से होते हैं, अनफर्मेंटेड कौन से होते हैं, ओके, इसके अलावा tea leaves have rich content of caffeine and tannin बहुत होता है इसके अंदर, तभी तो लोग कंज्यूम करते हैं। इसके अलावा इंडिजीनियस क्रॉप है चाइना की, इंडिया में 1840 में आई थी, ब्रह्मपुत्रा वैली में, आसाम वगैरह में। Still it is majorly tea growing area in the country. आज के समय में भी ब्रह्मपुत्रा वैली जो आसाम की है वो मेजर टी ग्रोइंग एरिया के अंदर आती है, ठीक है। लेटर बाद में इसका जो, जो इंट्रोडक्शन है वो बाकी जगह भी हुआ, जैसे सम हिमालय रीजन ऑफ वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल में दार्जिलिंग हो गया, जलपाईगुड़ी, कोच बिहार डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे, ठीक है। इसके बाद tea is also cultivated on lower slope of Nilgiri, Nilgiri Tamil Nadu में, ठीक है, केरला वगैरह में वहाँ भी पहुँच गया, ठीक है ना, उसकी भी लोअर स्लोप में काफ़ी अच्छा होता है। इसके अलावा जो कार्डोमोम हिल है वेस्टर्न घाट की, लीची इलायची की जो पहाड़ियाँ हैं कार्डोमोम हिल, वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा होने लग गया क्या टी का प्रोडक्शन। ओके, इसके अलावा India account for 21% of total production of world, ठीक है, वर्ल्ड का 21.1% जो प्रोडक्शन है टी का वो इंडिया में होता है, याद रखना 2016 के अकॉर्डिंग की बात है ये। इसके बाद India share in international market of tea decline कर रहा है, डिक्लाइन क्यों कर रहा है? क्योंकि बाकी जगह भी अब टी का प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहा है, तो उसके कंपैरिजन में इंडिया में डिक्लाइन कर रहा है, ठीक है। वैसे जनरली कल्टीवेशन होता है हमारे पास अच्छा खासा। इसके बाद आसाम जो है अभी हमारी कंट्री का 53.2% एरिया जो है ऑक्यूपाई करता है टी के लिए। इतना समझ गए चाय के बारे में, इतनी जानकारी बहुत है आई थिंक, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है कॉफ़ी। तो कॉफ़ी जो है हमारा, ये भी हमारा ट्रॉपिकल प्लांटेशन वाली क्रॉप है, ठीक है ना, मतलब ट्रॉपिकल एरिया में उगती है, प्लांटेशन क्रॉप है, ठीक है। इसके जो सीड होते हैं वो रोस्टेड होते हैं, ठीक है ना। Its seed are roasted, ground and are use to preparing beverage, ठीक है ना, बेवरेज बनाने के काम आ जाते हैं, पेय के लिए, पीने के लिए काम में आते हैं, ठीक है। They are three varieties of coffee, coffee की तीन वेराइटीज़ है, जैसे कि अरेबिका, ठीक है, रोबस्टा और लिब्रिका, ठीक है। इंडिया में हम लोग इसकी सुपेरियर क्वालिटी को ग्रो करते हैं, जिसे अराबिका बोलते हैं, ठीक है ना, जिसकी बहुत डिमांड है वर्ल्ड के अंदर। बट इंडिया जो है वो खाली 3.7% ऑफ कॉफ़ी जो वर्ल्ड का है वही प्रोड्यूस करता है और सेवन्थ रैंक में आता है कॉफ़ी प्रोडक्शन में, चाहे ब्राज़ील के बाद, वियतनाम के बाद, कोलंबिया के बाद, इंडोनेशिया, इथोपिया और होंडुरास के बाद 2016 के अकॉर्डिंग, ठीक है। हमें 2016 का डेटा देखना पड़ेगा क्योंकि एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, ठीक है। Brazil, Vietnam, Colombia, Indonesia, Ethiopia, Honduras के बाद इंडिया का रैंक आता है सेवन्थ नंबर में। Please remember this for coffee production. Okay, इसके बाद coffee is cultivated in the highland of Western Ghat, Western Ghat के हाईलैंड में ग्रो होती है कॉफ़ी, कर्नाटका वगैरह में, केरला में, तमिलनाडु में। ओके, इसके बाद Karnataka alone account for more than two third of production of coffee in a country. हमारी कंट्री के अंदर टू थर्ड जो प्रोडक्शन होता है कॉफ़ी का वो अकेले कहाँ हो जाता है, कर्नाटका के अंदर हो जाता है, ठीक है। इतना समझ गए, इतनी जानकारी काफ़ी है कि कर्नाटका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है, कर्नाटका के बाद केरला, फिर तमिलनाडु, ठीक है। कि कितना परसेंट हमारी कंट्री में होता है, कौन सी रैंक में आती है इंडिया, तीन वेराइटीज़ क्या क्या है कॉफ़ी की, इतना समझ गए तो बहुत अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद Agriculture development in India को पढ़ते हैं, ठीक है, कि इंडिया में किस तरीके से Agriculture का डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है, इसको समझते हैं। सबसे पहले क्या है कि आज़ादी से पहले बिफोर इंडिपेंडेंट हमारा जो Agriculture था वो सबसिस्टेंस था, मतलब कि जीवन निर्वाह के लिए, अपने लिए हो जाए बहुत है, ठीक है। तो इस पीरियड में हम लोगों ने देखा क्या, विटनेस किया सीवर ड्रॉट और फेमाइन, कभी बाढ़ आ गई, ठीक है, कभी मतलब भूखमरी जैसी बहुत, बहुत ज़्यादा फैल गई, या कभी बहुत ज़्यादा सूखा पड़ गया, ये सब होते रहता था, ठीक है। इसके बाद ड्यूरिंग पार्टीशन, जब हमारा पार्टीशन हुआ पाकिस्तान के साथ, तो जो था हमारा जो बहुत अच्छा इरिगेशन वाला एरिया था, वन थर्ड एरिया हमने पाकिस्तान को खो दिया, ठीक है। इसके वजह से जो बहुत बड़ा जो इरिगेटेड एरिया था हमारी कंट्री का वो खो चुका था इंडिपेंडेंट इंडिया के अंदर, ठीक है, आज़ाद भारत के अंदर। इसके बाद आफ्टर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद क्या हुआ कि हमने कुछ इमीडिएट गोल्स लिए, ठीक है ना, ताकि हम फूड ग्रेन को इंक्रीज़ कर सके कंट्री के अंदर। वो क्या था, पहला था switching over from cash crop to food crop, दूसरा था intensification of cropping over already cultivated land area, ठीक है ना, हमने बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ कल्टीवेशन करने लगे समय के साथ। इसके बाद इंक्रीजिंग कल्टीवेटेड एरिया, जो एरिया पहले Agriculture यूज़ के अंदर नहीं आता था उसको भी हम लेके आने लगे, ठीक है ना, by bringing cultivable and fallow land under plough, जो फैलो लैंड और जो कल्टीवेबल लैंड एरिया थे उसको भी हम लोग जोतने लगे, उसमें भी खेती वगैरह करने लगे। तो ये तीन चीज़ें थी इंपॉर्टेंट जो हम करने लगे थे। बट फिर भी हमारी जो Agriculture जो प्रोडक्शन था ना हमारी पॉपुलेशन के मुकाबले में वो स्टैगनेंट था, कि पॉपुलेशन तो भैया इंक्रीज़ कर रही है लेकिन प्रोडक्शन हमारा स्टैगनेंट है, धीरे धीरे चल रहा है, ठीक है। तो इसके बाद क्या हुआ, बट Agriculture प्रोडक्शन जो हमारा स्टेगनेंट हो गया था नाइनटीन फिफ्टीज़ तक का, तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हम लोग क्या लेके आए, इंटेंसिव Agriculture डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ठीक है। इसके अलावा intensive agriculture area programme A A P, दोनों याद रखना, आई ए डी ई पी क्या होता है और आई ए ए पी क्या होता है, याद रखना है आपको, ओके। इसके बाद बट टू कंजिक्यूटिव ड्रॉट, दो कंजिक्यूटिव ड्रॉट पड़े हमारी कंट्री में मिड नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर, जिसके वजह से हमारी कंट्री में फूड क्राइसिस हो गया। तो इसके बाद हमने नए स्टेप लिए, वो लिया हमने अपनी कंट्री में इंट्रोड्यूस कराया क्या, नई वैरायटी ऑफ सीड जो हमने ली कहाँ से, मैक्सिको से। क्या लिया, वीट लिया, और क्या लिया, राइस लिया, कहाँ से, फिलीपींस से। ये कहते हैं हाई यील्डिंग वेराइटीज़ के सीड थे जो हमने कल्टीवेशन के लिए यूज़ करने लगे मिड नाइनटीन सिक्सटीज़ से। इसके बाद India took advantage of this and introduce package technology comprising high yield variety along with chemical fertilizer in irrigated area of Punjab. Punjab के, हरियाणा के, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात के एरियाज तक का हमने हाई यील्ड वैरायटीज़ की जो सीड्स थे उनको पहुंचाने लगे, ठीक है, जो टेक्नोलॉजी है उनको पहुंचाने लगे, जो केमिकल फर्टिलाइजर्स है उनको पहुंचाने लगे, ठीक है ना। तो इसके बाद हमने एश्योर्ड किया कि जो सॉइल मॉइस्चर है वो प्रॉपरली बना रहे, तो इसके लिए हमने इरीगेशन एक्टिविटीज़ को काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर दिया था, ठीक है ना। ये हमारी एक सक्सेस दिखाती है न्यू Agriculture टेक्नोलॉजी के तौर तरफ। और के बाद this strategy of agriculture increase the food grain production, इसके वजह से फूड ग्रेन प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बड़ा कंट्री के अंदर बहुत फास्ट रेट में, ठीक है। This spurt of agriculture growth come to known as green revolution, और इसी को हम ग्रीन रिवोल्यूशन बोलते हैं।
ग्रीन रिवोल्यूशन जस्ट एक नेम नहीं था। ग्रीन रिवोल्यूशन में हमने जो स्टेप्स लिए थे, जैसे हाई यील्ड वैरायटी के सीड को बढ़ाना, कल्टीवे जो केमिकल फर्टिलाइजर्स है उनको इंट्रोड्यूस करना, ठीक है ना, इरिगेशन की फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव करना, यही हमारा ग्रीन रिवोल्यूशन था, ठीक है। बट क्या हुआ कि जो स्ट्रेटजी थी Agriculture डेवलपमेंट की, made the country self reliant in food grain production, ये तो सही था, ठीक है ना। बट इसके वजह से क्या हुआ कि कुछ प्रॉब्लम्स भी आने लगी कंट्री के अंदर पे। वो प्रॉब्लम्स कैसी थी कि हमारे जो नाइनटीन सेवेंटीज़ था, इसके बाद जो हमारी टेक्नोलॉजी थी ना, वो हम कंट्री के अंदर बाकी जगह पे पहुंचा नहीं पाए। मतलब कि जो ईस्ट वाला एरिया है हमारी कंट्री का, यहाँ पे अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन जो वेस्ट वाला एरिया है कंट्री का, वहाँ पे अच्छी टेक्नोलॉजी पहुँच चुकी है। तो जो ईस्ट और वेस्ट के बीच में हमारे डिस्पैरिटीज़ रहने लगी, ठीक है ना, कि दोनों के बीच में एक अंतर आ गया, असमानता आने लग गई, ठीक है। तो इसको पूरा कर, इसको हटाने के लिए हम लोगों ने क्या किया, जो टेक्नोलॉजी का स्प्रेड कर दिया eastern and central part of country में, जहाँ पे टेक्नोलॉजी नहीं पहुँची थी नाइनटीन सेवेंटीज़ के बाद, ठीक है। इसके बाद तो प्लानिंग कमीशन जो था उसने भी फोकस किया अपना अटेंशन कहाँ पे, जो प्रॉब्लम्स आ रही है कहाँ पे, Agriculture पे, जो रेन फेड एरियाज है ना, जो बारिश पे निर्भर कर रहे हैं भैया, बारिश तो राम भरोसे है, कभी ज़्यादा कभी कम, ज़्यादा आए तो प्रॉब्लम, कम आए तो प्रॉब्लम, अच्छी आनी चाहिए हमेशा, ठीक है, ज़्यादा कम से काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो नाइनटीन एटीज़ में प्लानिंग कमीशन ने हमारा फोकस किया कि इसमें प्रॉब्लम ऑफ Agriculture में जो रेन फेड एरियाज में होती है उसमें, ठीक है। इसके बाद it initiated agro climatic planning. Agro climatic planning हमारी कंट्री में 1988 के टाइम पे शुरू हो गई थी, ठीक है, इतना समझ गए, ठीक है। ये क्या है, ये प्लानिंग से जो हमने बाद में रीजनल जो डिस्पैरिटीज़ है, ठीक है ना, कहीं पे अच्छा हो रहा है Agriculture, कहीं पे बुरा हो रहा है, उसको देखते हुए जो प्लानिंग करने लगे ये उसके अंदर आता है, ठीक है। It also emphasize the need of diversification of agriculture and harnessing the resources of development of dairy farming. भैया Agriculture में ही कब तक डिपेंड रहोगे, आपको डेयरी फार्मिंग भी अच्छी करनी पड़ेगी, पोल्ट्री सेक्टर भी अच्छा करना पड़ेगा, हॉर्टिकल्चर फल फ्रूट ये भी अच्छा करना पड़ेगा, लाइव स्टॉक रियरिंग, एक्वाकल्चर ये भी अच्छा करना पड़ेगा, क्योंकि ये सब डिमांड है ना हमारी, ये सब फूड के अंदर आ जाते हैं, ठीक है ना। इनको इंप्रूव करोगे तो किसान की आमदनी बढ़ेगी, धीरे धीरे कमाई बढ़ेगी और किसानों के पास पैसा आएगा, देश की Economy अच्छे से रन कर पाएगी, ठीक है। तो हम लोग अलग अलग सेक्टर में फोकस करने लगे, इसी की वजह से हमारा Agriculture जो है इंडिया में आगे बढ़ा आज़ादी के बाद। बट अभी भी कई सारी प्रॉब्लम्स है, बट हम उनको सॉर्ट आउट करेंगे और आगे चल के उनको भी सॉल्व करेंगे, ओके। बट इतना समझ गए मोटा मोटा, तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है national mission for sustainable agriculture, N M S A. Exam में पूछ सकता है एन एम एस ए क्या होता है, तो भैया एन एम एस ए होता है national mission for sustainable agriculture. ये क्या हुआ आपका, ये होता है आपका is to make agriculture more productive, agriculture को ज़्यादा productive, sustainable, remunerative and climatic resilient बनाने के लिए हम इसको लेके आए थे कंट्री के अंदर पे, ठीक है ना, ताकि हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को सेव कर सके, कंजर्व कर सके through appropriate soil and moisture conservation measure, ठीक है, सॉइल और जो मॉइस्चर कंजर्व कंजर्वेशन मेजर्स को लेके। के बाद government has also been promoting organic farming in the country through scheme such as Paramparagat Krishi Vikas Yojana. तो भैया एग्जाम में पूछेगा पी के वी वाई क्या होती है, तो पी के वी वाई होती है परंपरागत कृषि विकास योजना, ओके। और आर के वी वाई क्या होती है, राष्ट्रीय विकास योजना, ठीक है। तो इतना समझ गए national mission of sustainable agriculture क्या था। तो आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद है growth of agriculture output and technology, ठीक है ना। तो क्या हुआ था कि there has been a significant increase in agriculture output and improvement in technology during last fifty year. जो लास्ट फिफ्टी ईयर है उसमें हमारी कंट्री के अंदर Agriculture आउटपुट काफ़ी अच्छा हुआ है, इंप्रूवमेंट बहुत अच्छा हुआ है टेक्नोलॉजी में, ठीक है। Promotion and yield of many crops such as rice, wheat has increase at an impressive rate, ठीक है। जो राइस और वीट है ये काफ़ी अच्छे रेट में हमारी कंट्री के अंदर इंप्रूव हुए हैं, प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है इसके अंदर। Among the other crop the production of sugar cane, ठीक है ना, oil seed and cotton has also increase appreciably, ठीक है ना। हमारी कंट्री के अंदर sugar cane, oil seed, cotton का भी प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा बढ़ा है पिछले कुछ समय पे। एक्सपेंशन ऑफ इरीगेशन, जो हमने इरीगेशन बहुत जगह तक पहुंचा दिया है, इसके वजह से जो इन्हेंस हो गया है क्या Agriculture आउटपुट हमारी कंट्री के अंदर, ओके, ठीक है ना। It provide introduction of modern agriculture technology, जैसे कि high yield variety seed, chemical fertilizers, ठीक है ना, पेस्टिसाइड, फार्म मशीनरीज, ये सब की वजह से क्या हुआ है हमारी कंट्री के अंदर इरीगेशन काफ़ी अच्छा हुआ है या Agriculture काफ़ी अच्छा हुआ है। Okay, modern agriculture technology has diffuse very fast in various area of country. जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है वो सिर्फ एक एरिया तक सीमित नहीं रही, वो बाकी एरिया में भी डिफ्यूज़ कर गई समय के साथ साथ। और ये consumption of chemical fertilizer has increase by fifteen times, ठीक है। जो कंजम्पशन था केमिकल फर्टिलाइजर्स का वो पंद्रह टाइम तक का इंक्रीज हो गया था मिड सिक्सटीज़ तक का इन आवर कंट्री, ओके। तो इतना समझ गए कि जो ग्रोथ है Agriculture और टेक्नोलॉजी की हमारी कंट्री के अंदर वो कैसे हुई है, जो हमने मेजर्स लिए है, कौन-कौन सी फसल काफ़ी अच्छी बढ़ी है, ठीक है, इरीगेशन फैसिलिटीज़ हमने ली है, मॉडर्न Agriculture टेक्नोलॉजी जो हमने इंट्रोड्यूस करी हुई है कंट्री के अंदर। समझ गए इस चीज़ को? तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है प्रॉब्लम ऑफ इंडियन Agriculture. भैया प्रॉब्लम्स भी तो आएगी ना, मतलब अच्छा ही अच्छा तो नहीं होगा हर चीज़, प्रॉब्लम्स भी आई होगी। तो जो प्रॉब्लम्स है वो क्या है, थोड़ी सी डाइवर्स हो जाती है कंट्री के अंदर, ठीक है। जैसे जो nature of problem face by Indian agriculture varies according to, ये वेरी कर रही है किसके according, agro ecological and historical experiences. भैया कुछ पुराने एक्सपीरियंसेस रहे होंगे उसके वजह से, या जो एग्रो इकोलॉजिकल है हमारी, ठीक है ना, जो मतलब हमारी इकोलॉजी पे डिपेंड कर रही है, ठीक है ना, उसके वजह से क्या है कुछ प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ती है, तो उसको पढ़ लेते हैं। तो भैया प्रॉब्लम्स में पहला है डिपेंडेंस ऑन इरेटिक मानसून, ठीक है। तो क्या होता है कि irrigation covers only about thirty three percent of the cultivated area in our country. जो इरीगेशन है वो हमारी कंट्री का खाली थर्टी थ्री परसेंट एरिया ही कवर करता है, यानी कि बाकी परसेंट जो एरिया है वो राम भरोसे चल रहा है, मतलब अगर बारिश ज़्यादा हुई तो अच्छा, बारिश कम हुई तो बेकार फसल, ठीक है। इसके बाद the crop production in rest of the cultivated land area depend कर रहा है कि इसमें रेन पे, बाकी एरिया रेन पे डिपेंड कर रहा है, खाली थर्टी थ्री परसेंट में ही इरीगेशन है। इसके बाद poor performance of south west monsoon can adverse affect on the supply of canal water for irrigation. इसके अलावा on the other hand rainfall in Rajasthan and other drought prone area is too meagre and highly unreliable, ठीक है ना। तो क्या होता है कि जो साउथ वेस्ट मानसून है ना कंट्री का, हो सकता है कि वो अच्छा हो जाए तो खेती अच्छी हो जाए, या वो अगर अच्छा ना हो तो हमारा इरिगेशन भी बेकार हो जाएगा। भैया इरिगेशन में जो वाटर चाहिए वो मानसून से भी तो आएगा ना, ठीक है। तो पानी कम ज़्यादा मानसून पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। और हमको पता है कि मानसून हमारे हाथ में नहीं है, ठीक है ना, वो नेचुरल प्रोसेस है। इसके अलावा जो रेनफॉल है राजस्थान में कभी ज़्यादा हो जाए कभी कम हो जाए, वो भी क्या है, अनरिलायबल है, वो भी एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो जाती है, ठीक है। इसके बाद even the area receiving high annual rainfall, जहाँ पे ज़्यादा एनुअल रेनफॉल हो जा रही है, कई बार वहाँ पर भी फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है। This make them vulnerable to both drought and flood, ठीक है ना, ड्रॉट एंड फ्लड दोनों के लिए वनरेबल उन एरियाज को भी बना देता है, ठीक है। Drought is common phenomena in low rain area, ठीक है ना, जहाँ पे कम रेन होती है वहाँ पे ड्रॉट एक कॉमन फिनोमिना हो जाता है, ठीक है, which may also experience occasional flood, but कई बार वहाँ पे फ्लड भी आ जाते हैं, ठीक है। आप सोचो जहाँ पे बारिश ही नहीं होती वहाँ पर अगर एकदम से ज़्यादा बारिश हो जाए तो वहाँ पर फ्लड की कंडीशंस बन जाती है। जैसे कि जो फ्लैश फ्लड है वो ड्राई लैंड जो महाराष्ट्र का, गुजरात का, राजस्थान का है, पहले भी आ चुकी है 2006 में और 2017 में जब बारिश बहुत हैवी हुई थी, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है ना, इतना समझ गए। इसके बाद लो प्रोडक्टिविटी, ठीक है, तो क्या होता है कि the yield of crop in a country is low, ठीक है, हमारी कंट्री में जो यील्ड है ना, जैसे हम चाइना और यूएसए को मिला लेंगे तो उनके पास जो यील्ड है ना, मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर में या पर यूनिट एरिया में जो प्रोडक्शन है वो बहुत हो रहा है, हमारे वहाँ वो कम हो रहा है, ठीक है ना, वहाँ के मुकाबले, ठीक है ना, या इंटरनेशनल लेवल के मुकाबले कुछ भी कह दो, ठीक है। इसके बाद per hectare output of most of the crop, जैसे कि राइस है, वीट है, कॉटन है, ऑयल सीड है इंडिया के अंदर, उसका जो पर स्क्वायर किलोमीटर में जो प्रोडक्शन है या जो पर यील्ड है, ठीक है ना, पर यूनिट एरिया के अंदर यूएसए, रशिया, जापान के मुकाबले बहुत कम है, ठीक है। Because of high pressure of land resources the labour productivity productivity in India agriculture is also very low in comparison to the international level. तो भैया देखो कि बाहर में जो एक खेत है उसमें अगर दो लोग काम कर रहे हैं तो उसी लैंड एरिया में इंडिया के अंदर दस लोग काम कर रहे होंगे, क्योंकि लैंड के अंदर प्रेशर बहुत है और लैंड डिवाइडेड है, तो इसके वजह से जो प्रोडक्टिव हो जाती है ना पर लेबर की, वो बहुत कम है। यहाँ पे इतने लैंड के अंदर खाली दो ही लोग हैं तो इनमें अच्छा खासा बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे इतने सारे लोग हैं तो खाने वाले बहुत सारे हो जाएंगे। तो मोस्टली जो Agriculture है वो अपने लिए ही हो जाता है यहाँ पे सबसिस्टेंस के लिए, ओके। इसके बाद the vast rainfed area of country, ठीक है, पर्टिकुलरली ड्राई लैंड जो है, ठीक है, which mostly grow coarse cereals, pulses, oil seed have low yield, ठीक है, कंट्री के वो एरियाज जो कि रेन फेड पे डिपेंड कर जाते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपका कोर्स सीरियल हो जाता है, ठीक है, उगता है आपका, ठीक है, यहाँ पे पल्सेस या ऑयल सीड वगैरह उगती है, वहाँ पे क्या है, यील्ड क्या है, कम है हमारे वहाँ बाकी जगहों के मुकाबले। इसके बाद है constant of financial resources and indebtedness, okay. So क्या होता है कि the input of modern agriculture is very expensive, जो इनपुट आप लगाते हो उसमें, ठीक है, वो बहुत एक्सपेंसिव हो जाते हैं। This resources intensive approach has become unmanageable for marginal and small farmers, ठीक है ना, हमारी कंट्री में जो मार्जिनल और स्मॉल फार्मर्स है सबसे ज़्यादा है, ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा पैसा जो है नहीं लगा सकते मॉडर्न Agriculture के नाम पे, ठीक है, जो मोस्ट एक्सपेंसिव जो आइटम होते हैं, जो इनपुट्स होते हैं, वो वहाँ पे नहीं लगा पाएँगे ये लोग, ठीक है ना। सो क्या होता है कि इस डिफ़िकल्टी को फेस करते हुए कई बार जो ये फार्मर्स ये क्रेडिट ले लेते हैं, ठीक है ना, जो आपके बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे बैंक वगैरह या मनी लेंडर से भी ले लेते हैं कई बार। तो क्या होगा कि अगर इनने लोन वगैरह ले लिया और इनकी क्रॉप फेल हो गई, ठीक है, तो ये रिटर्न वगैरह नहीं कर पाएँगे ना भैया, कहाँ से चुकाएँगे भैया जो पैसा लिया है इनने, ठीक है ना। तो यहाँ से लोग फंस जाते हैं कि इसमें एक फॉल ट्रैप में, ठीक है ना, जो एक इनडेप्टनेस का है कि आप लोन ले लिया, आप चुकाओगे कैसे, फिर उस लोन को चुकाने के लिए एक और लोन ले लो, तो आप कर्जे में डूबते जा रहे हो। तो ऐसे ही तो किसान हमारा कर्जे में डूबता है ना, ठीक है। इसके बाद लैक ऑफ लैंड रिफॉर्म। तो भैया क्या हुआ था कि जो इंडियन प्लीजेंट्री है, ठीक है, जो लेबर है जो काम करते हैं Agriculture फील्ड में, बहुत लंबे समय से एक्सप्लॉइट होते आए थे, क्योंकि इनके पास जो है लैंड जो है अनइक्वल है, किसी के पास ज़्यादा है किसी के पास कम है, ठीक है। तो इस वजह से ये लोग बहुत लंबे समय से एक्सप्लॉइट होते आए थे। इसके बाद हमारी कंट्री के अंदर थ्री रिवेन्यू सिस्टम थे जो ऑपरेशनल थे ब्रिटिश पीरियड में, जैसे कि महालवारी, राउतवारी और जमींदारी, ठीक है। इसमें से जो जमींदारी वाला था ना, ये बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करता था किसानों को, ओके। इसके बाद आज़ादी के बाद लैंड रिफॉर्म वगैरह लाए गए, ठीक है ना। बट क्या हुआ ना, जो ये लैंड रिफॉर्म है ना, ये अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं करे गए, ठीक है ना, क्योंकि पॉलिटिकल विल अच्छी नहीं थी। हुआ क्या कि इनको जो यहाँ पे लैंड रिफॉर्म लाने थे ये इसको ला नहीं पाए, तो इसकी वजह से जो लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन है कल्चरेबल लैंड का, वो अच्छे से ना नहीं हो पाया। तो इसकी वजह से जो Agriculture डेवलपमेंट है कंट्री में, ये भी अच्छे से नहीं हो पाया। इसके बाद small farm size and fragmented land holding, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्या होता है कि there are large number of marginal and small farmer in the country. हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा फार्मर जो है वो मार्जिनल है और स्मॉल फार्मर्स है, छोटे छोटे किसान हैं। तो एवरेज लैंड साइज जो होता है श्रिंक करते जाता है, क्योंकि देखो भैया किसी के पास इतना लैंड एरिया था, उसके चार बच्चे हुए तो चार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, चार बच्चों में, उनके दो दो बच्चे हुए तो वो उन पर डिवाइड हो जाएगा। तो लैंड साइज जो है हमारी कंट्री का पॉपुलेशन के इंक्रीज़ करने के साथ वो धीरे धीरे कम होने में लगा हुआ है, ठीक है। तो इतना समझ गए, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है लैक ऑफ कॉमर्शियलाइजेशन, ठीक है, जो लार्ज नंबर ऑफ फार्मर्स है produces crops for self consumption. ज़्यादातर किसान खाली अपने लिए हो जाए बहुत है, या अपने आसपास के लोगों के लिए हो जाए बहुत है, ऐसे ही उगाते हैं। कॉमर्शियलाइजेशन बहुत कम हो जाता है। Okay, these farmer do not have enough land resources to produce more than their requirement. इनके पास इतनी ज़मीन ही नहीं होती कि अपनी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा प्रोड्यूस कर ले। भैया प्रोडक्शन करना भी चाहो तो कैसे कर लोगे, ठीक है, लैंड एरिया ही नहीं है, ठीक है। इसके अलावा जो मॉडर्नाइजेशन और जो कॉमर्शलाइजेशन है Agriculture का, however taken place in the irrigated areas, ठीक है ना, वो खाली इरीगेटेड एरियाज तक ही है, ठीक है ना, बाकी एरियाज में बहुत कम है। इसके अलावा वास्ट अंडर डेवलपमेंट, तो क्या होता है कि there is a massive under development in agriculture sector in India, particularly in unirrigated tracts, ठीक है, स्पेशली अनइरिगेटेड एरियाज में क्या है कि जो आपका Agriculture सेक्टर है उसमें बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। इसके बाद in this area there is a seasonal unemployment ranging from four to eight month, ठीक है ना, जो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट बहुत देखने को मिलता है आपका फोर से एट मंथ के बीच तक का इस एरियाज में। Even in the cropping season work is not available throughout as agriculture operation Are not labour intensive, ठीक है। जो क्रॉपिंग सीजन होता है उसमें जो Agriculture ऑपरेशन होते हैं वो लेबर इंटेंसिव नहीं होते हैं, ठीक है ना। मतलब कि आप खुद सोचो ना कि जब आपका खेती हो रही है उस समय और जब कट रहा है उस समय लेबर चाहिए होंगे, ठीक है, मैक्सिमम। बाकी टाइम बीच का क्या, उस समय तो कुछ काम ही नहीं है ना किसानों के पास, ठीक है। तो उनके पास जॉब वगैरह बहुत कम हो जाती है, ठीक है ना, जो खेती में निर्भर कर रहे हैं जॉब के लिए। ओके, इतना समझ गए। Hence the people engage in the agriculture do not have opportunity to work round the year. पूरे साल काम नहीं कर सकते, खाली बीच बीच पे काम मिलता है उनको, हर समय काम नहीं मिलता है। इतने समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है डिग्रेडेशन ऑफ कल्टीवेबल लैंड। तो भैया जो आपके पास कल्टीवेबल लैंड है उसका डिग्रेडेशन हो जा रहा है। तो क्या है ना, one of the serious problem that arises out of faulty strategy of irrigation. जो आप गलत तरीके से इरीगेशन कर देते हैं या ओवर इरीगेशन कर देते हैं, या जो Agriculture डेवलपमेंट है इसके वजह से कई बार डिग्रेड हो जाता है लैंड वगैरह। आप ओवर केमिकल का यूज़ कर लीजिए या ओवर फर्टिलाइजर्स का या ज़्यादा इरीगेशन कर दीजिए हद से ज़्यादा, तो उसके वजह से भी लैंड डिग्रेड कर जाता है। Okay, this is serious because it may lead to depletion of soil fertility. ये सीरियस इसलिए है क्योंकि इसके वजह से सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो कम हो जाती है। Okay, a large tract of agriculture land have lost its fertility due to alkalinization. बहुत ज़्यादा लैंड एरिया एल्कलाइन हो चुका है, सेलेनाइन हो चुका है, ठीक है ना, और वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम की वजह से ख़राब हो चुका है कंट्री का। इसके अलावा जो हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं केमिकल का, जैसे कि इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स, इसने भी जो कंसनट्रेशन है टॉक्सिक अमाउंट का वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है हमारी सॉइल प्रोफाइल के अंदर। जो leguminous crops have been displaced from cropping pattern in irrigated areas and duration of fallow has substantially reduce owing to multiple cropping. भैया मल्टीपल क्रॉपिंग कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से क्रॉपिंग कर रहे हैं। जो लेगुमिनस क्रॉप है जैसे दाल वगैरह वो बहुत कब उग रही है, जो ज़मीन की उप-, उपजता के लिए काफ़ी अच्छी होती है, उपज बनी रहे इसके लिए, ठीक है ना, फर्टिलिटी के लिए, तो उनका यूज़ बहुत कम कर रहे हैं हम लोग, तो इसके वजह से भी प्रॉब्लम आ जा रही है, लैंड डिग्रेड हो जा रहा है, ठीक है ना। This has obliterated the process of natural fertility such as nitrogen fixation. इसके वजह से भैया, भैया लेगुमिनस क्रॉप नहीं उगाओगे तो नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो ये सब कारण है जिसके वजह से क्या है लैंड का डिग्रेडेशन हो रहा है। तो भैया देखो, हम खाली अच्छी चीज़ नहीं पढ़ते हैं कि, अ, गवर्नमेंट ने पॉलिसीज ये लेके आई, इसके वजह से ये हुआ ये हुआ, ठीक है। कुछ जो हार्मफुल अफेक्ट है, ठीक है ना, जो खेती पे हुए होंगे, जो लैंड में हुए होंगे, वो भी पढ़ना जरूरी है, क्योंकि प्रॉब्लम पता नहीं होगी तो सॉल्यूशन कहाँ से आएगा। ओके, तो इसीलिए ये सारी प्रॉब्लम्स थी, ठीक है। होप कि यू अंडरस्टैंड दिस, इतना समझ गए तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपकी एक्सरसाइज है, ठीक है। तो which of the following is not a land use category. तो भैया फैलो लैंड होता है, नेट सोन एरिया ये भी होता है, कल्चरेबल वेस्ट लैंड ये भी होता है, मार्जिनल लैंड ये होता है, लेकिन ये लैंड यूज़ कैटेगरी के अंदर नहीं होता, ठीक है। मार्जिनल लैंड कुछ तो होता है ना, मतलब नाम तो है, लेकिन ये लैंड यूज़ कैटेगरी के अंदर नहीं आता है। पीछे देख लेना आप, ठीक है, उसमें आपको नहीं मिलेगा ये। ओके, इसके बाद which of the following is the main reason due to which share of forest has shown increase in the last forty year.
तो पहला है extensive and efficient effect of afforestation, तो भैया यही सही हो जाएगा, ठीक है ना। जो हमने एक्सटेंसिव बहुत ज़्यादा या एफिशिएंट अफेक्ट दिया है एफॉरेस्टेशन में, पेड़ वगैरह बहुत ज़्यादा उगाए हैं पिछले कुछ सालों में, तो वो इसका एक मेन रीजन है। इसके बाद which of the following is the main form of degradation in irrigated area, ठीक है, तो मेन जो फॉर्म ऑफ, अ, डिग्रेडेशन होता है वो क्या होता है, सेलेनाइजेशन ऑफ सॉइल, ठीक है। जो सॉइल सेलिनिटी बढ़ती जा रही है ना वहाँ पे, ये उसका एक मेन रीजन है। गली इरोजन नहीं होगा, विंड इरोजन नहीं होगा, ठीक है ना, ये होगा ऑप्शन सी वाला, ठीक है, इतना समझ गए। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद which one of the following crop is not cultivated under dry land farming, ठीक है, शुगर की, भैया शुगर केन को पानी बहुत चाहिए होता है, ठीक है, तो ये ड्राई लैंड फार्मिंग के अंदर नहीं होगी, ओके। इसके बाद in which of the following group of countries of world high yield variety of wheat and rice were develop, ठीक है, कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पे high yield variety of wheat and rice develop की जाती है, ठीक है, तो वो की जाती है हमारी मैक्सिको और फिलीपींस से। तो पहला क्वेश्चन है differentiate between barren and wasteland and culturable wasteland. तो भैया क्या होता है ना, बैरन और वेस्टलैंड जो होगा मतलब यहाँ पे Agriculture पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना, Agriculture कर ही नहीं पाओगे आप यहाँ पे, ठीक है ना, मतलब यहाँ पे जो हमारी मौजूदा टेक्नोलॉजी है उसकी वजह से क्या है कि हम पॉसिबल नहीं है अभी हम बैरन और वेस्टलैंड में Agriculture कर पाएँ, इसलिए वो बैरन और वेस्टलैंड है, ठीक है। पर जो कल्चरेबल वेस्टलैंड है यहाँ Agriculture हो सकता है बट पाँच साल से ज़्यादा हो चुका है यहाँ पे Agriculture नहीं हुआ है, ठीक है। Agriculture नहीं होने पे और Agriculture नहीं पॉसिबल होने में अंतर है, ठीक है, तो यही इनके बीच का डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन है। इसके बाद how would you distinguish between net sown area and gross crop area. तो भैया नेट सोन एरिया कहना कि आप एक खेत में साल में कितने बार भी फसल उगाओ वो एक बार काउंट हो जाएगी, इसी को हम बोलते हैं नेट सोन एरिया। बट जो ग्रॉस क्रॉप एरिया है ये क्या होती है कि आप एक साल में अगर दो बार क्रॉप उगा रहे हो ना किसी पर्टिकुलर लैंड एरिया में तो वो भी इंक्लूड हो जाएगा, तो इसको हम बोलते हैं ग्रॉस क्रॉप एरिया। दोनों अलग है आपस में, यही इसके बीच का अंतर है। इंडिया जैसी कंट्री के लिए नेट सोन एरिया काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है ना, ये काफ़ी अच्छा डेटा हमको प्रेजेंट करके देता है। इसके बाद why is strategy of increasing cropping intensity important in a country like India. भैया जो स्ट्रेटजी होती है इंक्रीजिंग क्रॉपिंग इंटेंसिटी वो इंपॉर्टेंट क्यों है इंडिया ऐसी कंट्री के लिए? ऑब्वियसली बात है क्योंकि इंडिया में पॉपुलेशन भैया बहुत अच्छा फैक्टर है जो लगातार इंक्रीज कर रहा है, तो पॉपुलेशन इंक्रीज कर रहा है तो फूड की डिमांड बढ़ रही है, ठीक है। तो अगर आप क्रॉपिंग जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी है उसको इंक्रीज नहीं करोगे तो भैया ज़्यादा क्रॉप कहाँ से लेके आओगे, क्रॉप लेके नहीं आओगे तो इनकी जो डिमांड है ना पॉपुलेशन की वो कहाँ से फुलफिल करोगे। तो इसीलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है स्ट्रेटजीज जो इंक्रीज करती है क्रॉपिंग इंटेंसिटी को, ओके। इसके बाद how do you measure the total culturable land. तो भैया टोटल कल्चरेबल वेस्ट लैंड के लिए आप नेट सोन एरिया को ऐड कर दीजिए, ठीक है ना, नेट सोन एरिया को, ठीक है ना, या आप इसके साथ फैलो लैंड जो आपका एरिया है, ठीक है ना, फैलो एरिया है उसको ऐड कर दीजिए, प्लस आप कल्चरेबल एरिया को ऐड कर दीजिए, तो आपका आ जाएगा टोटल कल्टीवेबल एरिया, ठीक है ना। तो आप इन सबको ऐड कर देंगे तो टोटल कल्टीवेटेड एरिया आ जाएगा, ठीक है ना, जितना भी कल्टीवेबल हो सकता है, ठीक है। इसके बाद है what is different between dry land and wetland farming. भैया तो भैया पहला अंतर है ड्राई लैंड और वेस्ट लैंड में कि ड्राई लैंड में बारिश बहुत कम होती है, वेस्ट लैंड में बारिश बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ पे बारिश बहुत कम हो जाती है, ठीक है, पहला अंतर हो जाएगा ड्राई लैंड और वेट लैंड में। दूसरा अंतर हो जाएगा फार्मिंग का। वेट लैंड एरिया में वो फार्मिंग होती है उन क्रॉप की जिनको वाटर रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो जाता है, जैसे शुगर केन, राइस वगैरह। ठीक है, ड्राई लैंड में वो फार्मिंग होगी जिनको वाटर कम चाहिए, ठीक है ना, जैसे आपका ग्राम वगैरह हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये इनका मेन डिफ्रेंशिएशन है। इसके बाद what are the different type of environment problem of land resources in India, जो डिफरेंट टाइप की इन्वायरमेंट प्रॉब्लम है अभी पढ़ के आए हैं हम, just back the video and see the answer. इसके बाद है what are the important strategies for agriculture development followed in the post independent period of India. अभी जस्ट डिस्कस कर रखा है यहाँ पे जो हमारी स्ट्रेटजीज रही थी Agriculture की in the post independent India की, ठीक है ना। तो जस्ट देख रखा है हमने, तो just back the video and see the answer. Okay, so hope you find the video informative. So if you like the video please subscribe our channel. Thank you.